여러분 안녕하십니까?
सबको जय मसीह की।
겨울 수양의 새벽 시간입니다.
Winter retreat में ये प्रातःकालीन सभा का समय है।
오늘 새벽 시간으로는 마지막 시간인데 수양에 사랑하는 형제자매들 여러분과 함께 할 수 있어서 너무
तो इस रिट्रीट में हमारे प्यारे भाई बहनों के साथ हम ऐसे समय बिता पा रहे हैं, मैं बहुत खुश हूँ। तो आइए सबसे पहले बाइबल से वचन देखें।
오늘 성경 말씀부터 먼저 보도록 하겠습니다.
उत्पत्ति अध्याय एक एक से पाँच तक हम पढ़ेंगे।
성경 말씀 창세기 제1절에서 5절 말씀 예, 다 찾아주시기
आप सब अपने अपने बाइबल खोलिए। उत्पत्ति एक एक से पाँच मैं पढ़ूँगा।
1장 1절에서 말씀입니다. 그럼 제가 읽겠습니다.
आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की।
태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있고 하나님의 신은 수면에 운행하시니라.
पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था तथा परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था।
하나님이 가라사대 빛이 있으라 하심에 빛이 있었고 그 빛이 하나님의 보시기에 좋았더라.
जब परमेश्वर ने कहा, उजाला हो तो उजाला हो गया। और परमेश्वर ने उजाले को देखा कि अच्छा है और परमेश्वर ने उजाले को अंधियारे से अलग किया और परमेश्वर ने उजाले को दिन और अंधियारे को रात कहा तथा साँझ हुई, फिर भोर हुआ।
하나님이 빛과 어둠을 나누사 빛을 낮이라 칭하시고 어둠을 밤이라 칭하시니라. 저녁이 되며 아침이 되니 이는
इस प्रकार पहला दिन हो गया।
예. 어, 이 뭐 코로나 이야기를 안 할 것 같습니다.
तो मैं कोरोना वायरस के बारे में बात किए बिना नहीं रह सकता।
어,
तो पिछले साल 2021 में
2021년 어, 2년 동안 이
और 2020 में भी इन दो सालों के दौरान पूरी दुनिया भर में दुनिया के सभी लोगों के लिए
전 있는 모든 사람들에게 큰 어, 고통이었습니다.
वे साल बहुत मुश्किल से भरे हुए, बहुत दुख से भरे हुए साल रहे हैं। और इसलिए कोरोना वायरस की वजह से बहुत लोग निराशा में गिर गए, दर्द और दुख में गिर गए।
그래서 코로나 때문에 하지만 하나님께서 우리 코로나가 올 때
लेकिन परमेश्वर ने जब कोरोना वायरस हमारे पास आया, पास्टर पाक ने कहा कि ये कोरोना वायरस हमें और आशीषित बनाएगा।
코로나는 복되게 하실 거다 하시는 말씀을 주셨는데 정말
तो सच में उन शब्दों के अनुसार हमारे मिशन में
우리 선교회 또 역사상 또 어쩌면 역사상 어디에도 찾아볼 수 없는
तो हमारे मिशन के इतिहास में और मसीही इतिहास में भी कुछ ऐसा हुआ जो पहले कभी नहीं हुआ था।
2년 동안 우리 선교회는 모든
और अब हमारे मिशन ने दुनिया के सभी देशों में
죄사함의 복음을 또 새 언약의
पापों की क्षमा का ये सुसमाचार प्रचार किया है, नई वाचा का ये सुसमाचार प्रचार किया है उस पास्टर के द्वारा जिसे परमेश्वर ने स्थापित किया है।
목사님 하나님께서 세우셔서
तो दुनिया के 126 देशों में और बहुत से टीवी चैनल्स के द्वारा ये सुसमाचार प्रकट हो सका और इतने अद्भुत काम सामने आए।
26개의 나라에 610 복음을 그런 놀라운 역사를 했습니다.
तो मेरे लिए भी
어, 저는 제가 이 최근에 이 오늘 읽었던 성경 창세기 1장 1절
खास करके हाल ही में तो जो वचन हमने आज पढ़े हैं, उत्पत्ति अध्याय एक का एक, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था तथा परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था।
공허하며 흑암이 하나님의 신은 수면에 하시니라. 하나님이 가라사대 빛이 있으라 하심에 빛이 있었고 하는 이 말씀을 제 마음에 너무
जब परमेश्वर ने कहा उजियाला हो तो उजियाला हो गया। जब मैंने इन वचनों के बारे में मेरे मन में सोच के देखा, मैं बहुत धन्यवादी महसूस कर सका।
어, 우리는 이전에 땅의 모습처럼 혼돈하고
तो दो में जैसे पृथ्वी का रूप है, वैसे हम भी बेडौल है, सुनसान है और अंधकार में जैसे हमारा मन पड़ा हुआ था।
그 위에 있는 그런 마음 상태였지만 그러나 여기에 하나님 신이 하나님의 신이 그 위에 운행을 하시면서
लेकिन यहाँ क्या लिखा है कि परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था। इसका मतलब ये हुआ तो ये वो स्वरूप है जो ज्योति की ओर जा रहा है।
빛으로 이끌어 주시는 그 모습처럼 하나님께서
तो वैसे ही वैसे ही परमेश्वर भी, चाहे हम मुश्किलों में थे,
어렵지만 하나님의 놀라운 말씀이 속에 역사를 해주셨습니다.
परमेश्वर के अद्भुत वचन हमारे मिशन में काम कर रहे थे।
지난 2021년 우리가 송구 영신 예배를 한 해 동안 우리 선교의 안에 하나님께서 하신 내 뉴스를 때도
तो पिछले साल के दौरान जब हमने न्यू ईयर सर्विस किया था, तो हमारे मिशन के जो बड़े काम हैं, हमने जब आ, हमारे मिशन के टॉप टेन न्यूज़ देखे, तो चाहे हम कह रहे थे कि कोरोना की वजह से सब कुछ मुश्किल है, लेकिन हमारे मिशन में दूसरी ओर हम और भी ज़्यादा बड़े काम कर पाए हैं।
심지어 코로나가 뭐 어렵다고 해도 우리 선교에는 도리어 더 많은 일들을 할 수 있었고 또 우리가 이번에 없는 이야기죠.
और इस बार एक ऐसी बात जिसके बारे में हम बोले बिना नहीं रह सकते, कोरिया में दिसंबर महीने में, क्योंकि हमारा जो क्रशर स्क्वायर है अपना पूरा मन डाल के, जब मैंने सुना कि कैसे वो फिल्म को उन्होंने दो महीनों के अंदर बना दिया और उस फिल्म का नाम है फॉर ऑन टू अस,
한국에서 12월 달에 그라시아스 합창단에서 온 마음으로 또 뭐 이야기 두 달 만에 완성했다는 For Unto Us 이 영화가 우리 한국에 참 이 크리스마스 칸타타를 기다리고 있는 많은 우리 그라시아스 합창단을 후원하시는
तो कोरिया में हम क्रिसमस कंटाटा का इंतज़ार कर रहे थे। तो क्रशर स्क्वायर के बहुत से स्पॉन्सर्स जब उन्होंने
영화로 만들어진 그 어, 크리스마스 For Unto Us 에서 그들의 마음에
तो जब उन्होंने क्रिसमस कंटाटा का फिल्म देखा जिसका नाम है फॉर अनटू अस, तो वो देख के वे इतने खुश हुए।
그리고 우리가 초청했던 많은 분들이 영화를 보시면서 이렇게 성경적으로 정확하게
और बहुत से लोगों को जब हमने फिल्म देखने के लिए बुलाया तो फिल्म देखने के बाद वो हैरान रह गए कि कैसे इस प्रकार बाइबल के अनुसार यीशु मसीह के जन्म को दिखा दिखाया गया है।
어, 탄생 영화를 또 감격해 주시고 또 예수님의 그 탄생에 대하여 감사한 마음으로 눈물을 흘리시고 또 목사님께서 전해주시는 진정한 크리스마스의 의미 바로 우리 십자가에서 모든 죄를 다 씻어주셔서 의롭고 거룩하고 또 영원한 생명을 주시는 그 저들의 마음이 너무 행복했습니다.
तो वे उनके मन इतने छुल गए जब यीशु का जन्म उन्होंने देखा, उनका मन इतना ज़्यादा धन्यवादी मन से भर गया कि सच में वो रो पड़े। और फिर पास्टर ने क्रिसमस का जो सच्चा अर्थ है उसके विषय में प्रचार किया कि कैसे यीशु ने क्रूस पर हमारे सारे पापों को धोया है और उसने हमें धर्मी, पवित्र बनाया और अनंत जीवन दिया। और उस वचन के द्वारा भी लोगों के मन इतने खुश हुए। तो पिछले हफ्ते हमारे आ, कुछ मिशनरी जो अफ्रीका में हैं,
지난주에 우리 아프리카에 있는 선교사님들 줌으로 어, 대화를 하다가 아프리카에도 대부분의 우리 선교사님들이 다 계시는 국가에 이 For Unto Us 이 영화를 방송국에서 상영을 했다고 합니다.
तो हम उनके साथ जूम पर कुछ बातें कर रहे थे, तो वो बता रहे थे कि अफ्रीका में भी तो ज़्यादातर हमारे मिशनरी जिस भी देशों में वे है, उन्होंने अपने अपने देशों के टीवी चैनल्स पर इस फिल्म को प्रसारण किया और कुछ टीवी चैनल्स ने लगभग चार बार भी उसी फिल्म को जैसे दोहराया।
뭐 2회 한 방송국에서 또, 또 4회 했다고 합니다.
लेकिन किम योंग जिन जो हमारे युगांडा के पास्टर है, वो कह रहे थे कि कुछ टीवी चैनल्स ऐसे थे
그런데 이제 김형진 우리 선교사님 우간다에서는 TV에 방송 몇 개가 있는데 거기에 다
जिन्होंने हमारी फ़िल्म को भी दिखाया और लगभग 24 बार उन्होंने इस फ़िल्म को प्रसारित किया।
있는데 무려 24회나 이 방영이
तो हम जब रास्ते पे लोगों को मिलते हैं वो बता रहे थे कि अगर हम ग्राशिया स्क्वायर की बात करें, उनकी फ़िल्म की बात करें, तो मतलब लगभग ऐसा लग रहा था जैसा जैसे कि ऐसा कोई नहीं है जिसने फ़िल्म को नहीं देखा है, सबने फ़िल्म को देखा था।
돼서 길에서 사람 우리 그라시아스 합창단의 크리스마스 영화 안 보신 하더라고요. 그리고는
और पास्टर का जो प्रचार है वो भी हमारे मिशन में
메시지까지 우리 선교회 또 하나님이 예수님의 탄생과 십자가의 부활하심 그 모든 정확한 메시지가 이 영화 속에 담겨서 이 복음을 너무 저희들이
और परमेश्वर ने इस सदी में यीशु मसीह के जन्म, उसकी मृत्यु और उसके पुनरुत्थान का ये जो संदेश है बहुत ही स्पष्ट तरीके से इस फ़िल्म के अंदर रखा गया है और उसके द्वारा हम सुसमाचार प्रचार कर सके। तो ये सब देख के हम इतने खुश हुए और इतना ही नहीं, लेकिन 2021 में
뿐만 아니라 21년도에 여러 이제 뉴스 가운데서 특히 우리가 어, 손꼽으라고 한다면
हमारे मिशन के जो टॉप टेन न्यूज़ थे, खास करके अगर उसमें से कुछ अगर आप चुनना चाहे तो पास्टर पार्क पिछले साल जून के महीने में आठ शहरों में और सितंबर में अमेरिका के दस शहरों में वे गए और वहाँ की बहुत बड़ी बड़ी जो कलीसियाएँ हैं, दूसरे डिनोमिनेशंस और बहुत बड़े बिशप जो सीएलएफ से हमसे जुड़े हैं और बहुत से पास्टर हम उनसे मिले और फिर उन्होंने पास्टर पार्क को निमंत्रित किया अपनी कलीसियाओं में ताकि पास्टर पार्क वहाँ पे जाके बाइबल सभा कर सके।
지난해 5월 달에 8개 방문하시고 또 9월 달에 10개 도시를 방문을 많은 교회의 이제 교단하고 다른 그래서 목사님 이 목사님을 해서 CLF 또 그 교회의 집회도 가지고 뿐만 아니라 여러 도시에서
और इतना ही नहीं, अलग अलग शहरों में वहाँ के टीवी चैनल्स पे उन्होंने पास्टर पार्क का इंटरव्यू लिया।
목사님을
और उनका इंटरव्यू लेने के लिए जो इंटरव्यू लेने वाले थे उन्होंने पास्टर पार्क के बारे में पहले से ही पढ़ा और जो सुसमाचार पास्टर पार्क प्रचार करते हैं और वो सारे काम जो दुनिया भर में वे करते हैं,
인터뷰를 하기 위하여 진행자들 목사님을 하기 위하여 목사님의 저서 그리고는 목사님께서 주시는 그 복음 그리고 전 세계에 그런 내용들은
तो उन्होंने इंटरव्यू लेने से पहले उसके बारे में पढ़ा, तो वो सब पढ़ के उनके मन बहुत छुल गए।
큰 감동을 주는 일이 있었습니다.
तो खास करके अटलांटा में चैनल 57 नाम का एक टीवी चैनल है, वहाँ का जो इंटरव्यू लेने वाला एंकर था,
특히 그 어, 채널 아틀란타의 TV 방송국의
तो वो जब पास्टर पार्क के साथ इंटरव्यू कर रहे थे वो रोने लगे
눈물을 흘리며 목사님이 전해주시는 진정한 그 죄사함의 복음을 인하여 감동해하고 또 그날 저녁에는 가족들과 함께 그 집회를 참석하기로 그런 간증들 뿐만 아니라 어 여러 이제
और उसने पापों की क्षमा, वो सच्चा सुसमाचार जिसके बारे में पास्टर बात कर रहे थे, वो सुन के वो बहुत छुल गए। और अगले दिन उन्होंने पास्टर पार्क का सभा अपने पूरे परिवार के साथ अटेंड किया। तो इस प्रकार की गवाहियाँ और इतना ही नहीं, इंग्लिश में भी कुछ टीवी चैनल्स पे पास्टर का जो इंटरव्यू था
그런 내용들이 유튜브에 이제 올라와 있고 그 다음에 저는 아프리카 담당입니다.
वो सब यूट्यूब पे भी दिखाया गया। तो मैं एक्चुअली अफ्रीका का इंचार्ज हूँ और अफ्रीका में जितने भी हमारे पास्टर लोग हैं, तो वो मुझे कहने लगे कि पास्टर अमेरिका में इतने सारे टीवी चैनल्स ने, खास करके सी टी एन, जहाँ पर पास्टर के यूहन्ना पर जो व्याख्यान है वो दिखाए जाते हैं, तो अमेरिका के ऐसे टीवी चैनल्स पे, क्रिश्चियन टीवी चैनल्स पे, ऐसे मशहूर टीवी चैनल्स पे पास्टर पार्क के जब इंटरव्यू या फिर या फिर प्रचार जो दिखाए गए, तो इन लोगों ने जब वो सुना तो अफ्रीका के सभी टीवी चैनल्स ने भी हमारे लिए दरवाजे खोले और पापों की क्षमा का ये सुसमाचार जो पास्टर पाक प्रचार करते हैं और और पास्टर की जो गवाही है कैसे जॉन एटा मिल्स पूर्व केन्या के राष्ट्रपति, कैसे पास्टर पाक ने उनको सुसमाचार प्रचार किया और उसमें परमेश्वर का जो न्याय हमारे प्रति है वो वाले वचन और यिर्मयाह में कैसे नई वाचा के विषय में लिखा गया है, तो ये सारे वचन तो इसके द्वारा अफ्रीका में बहुत सारे मिशन और सीएलएफ के बहुत बड़े-बड़े जो लीडर्स हैं, जब उन्होंने ये सब सुना और अफ्रीका के बहुत सारे मसीही लोगों के बीच ये सुसमाचार इस प्रकार प्रचार किया गया, तो इसलिए कोरोना वायरस की वजह से अब ऑनलाइन माध्यम से अलग-अलग टीवी चैनल्स के द्वारा फेसबुक, यूट्यूब और इस प्रकार के अलग-अलग सोशल नेटवर्किंग साइट्स के द्वारा सुसमाचार ऐसी जगहों पे जहाँ हमारे मिशनरीज भी नहीं जा सके थे, ऐसे दुनिया के कोनों में बहुत गहरे ऐसी छिपी हुई जगहों पर परमेश्वर ने वहाँ पे काम किया।
아프리카의 우리 선교사님들이 그 미국의 여러 1년 동안 이런 TV 방송국에서 또 유명 방송국에서 목사님의 인터뷰와 메시지를 다 문을 열고 목사님께 전해주시는 그 죄사함에 또 특히 또 존 아타 밀스 가나 복음을 그 내용 중에 하나님이 우리를 향한 판결문 또 예레미야의 새 언약의 이런 말씀들을 많은 이 아프리카에 있는 그 비숍들에게 또 CLF 지도자들에게도 혹은 많은 기독교인들에게 이 복음이 전해질 수 그래서 그 코로나로 인해서 온라인으로 방송을 통해서 통해서 유튜브를 통해서 여러 이 SNS를 통해서 이 복음이 우리 선교사들이 까지 속속들이 하나님께서 역사해 주셔서 시베리아의 저 넓은 우리 선교사들이 다 갈 수 없지만 방송이 미리 가서
और साइबेरिया में भी ऐसी जगहों पे जहाँ हमारे मिशनरीज जा नहीं पा रहे थे, लेकिन हमारे वहाँ जाने से पहले ये टीवी चैनल्स जैसे वहाँ पर पहुँचे और और उन्होंने इस सुसमाचार को फैलाया।
인도의 산골짜기에도 그 남미의 그 땅끝 마을까지도
और भारत में भी पहाड़ों पे बसे हुए गाँवों में या दक्षिण अमेरिका में कुछ ऐसे गाँव जो दुनिया के बिल्कुल छोर पे छिपे हुए हैं, परमेश्वर ने अपना सुसमाचार प्रकट किया और उसके लिए हम बहुत धन्यवादी हैं।
나타내게 이제 그 교회 안에도 한국에도 교회 안에도 이제 우리가 대전도 집회를 유튜브를 통해서 하게 되고 또 수양회도 또 CLF 컨퍼런스도 이제 유튜브를 통해서 하다 보니까 우리가 이제 뭐 대전도 집회를 하면은 서울의 잠실체육관에 와야 되든지 수양회 하면은 대덕 수양관이나 광주 수양회에 와야 하지만 이제는 유튜브를 통해서 생중계로 우리가 방송하니까 도리어 우리는 더 많은 분들에게 이 복음의 말씀을 우리가
और कलीसिया के अंदर भी कोरिया में यूट्यूब के द्वारा हमने ग्रैंड बाइबल सभाएँ की और रिट्रीट भी किए, सीएलएफ की सभाएँ भी, सब कुछ हमने यूट्यूब के माध्यम से किया। तो आम तौर पे जब हम रिट्रीट या बाइबल सभा करते हैं तो हमें सोल या फिर देदक जाना पड़ता है या फिर कोई रिट्रीट सेंटर लेना पड़ता है। लेकिन इस बार यूट्यूब के द्वारा जब हमने लाइव ब्रॉडकास्ट किया तो फिर हम और भी ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। तो इस साल भी जो लोग रिट्रीट के इंचार्ज थे
기회가 됐거든요.
वे अपने अपने गांव गए, अपने माता-पिता के से मिले, सिर्फ अपना लैपटॉप लेके बड़े टीवी से अपना लैपटॉप कनेक्ट करके फिर इस प्रकार उनका पूरा परिवार इसमें सहभागी हो सका।
원래도 우리가 겨울 수양에 사랑하는 이장들이 휴가를 내고 노트북을 가지고 이제 고향에 가서 큰 TV에 연결을 해서 굉장히 많을 줄하고 생각이 들어지고 또 우리하고 연결이 안 됐었는데도 코로나가 됐다 보니까 이제 교회를 못 가고 하다 보니까 이런저런 말씀을 찾다가 보니까 많은 분들이
और जो लोग हमसे जुड़े हुए भी नहीं थे, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से क्योंकि वो चर्च नहीं जा पाए, तो फिर वो वचनों को यहाँ वहाँ ढूंढ रहे थे। तो इस प्रकार बहुत से लोग उन्होंने हमारे मिशन में प्रचार किए हुए वचनों को सुना
그 말씀을 듣고 마음에서부터 구원을 받고 또 우리에게 연락이 오고 하는 그런 귀한 간증.
और वो सुन के उन्होंने मन में उद्धार पाया और फिर उन्होंने हमसे संपर्क किया। तो इस प्रकार की बहुत बहुमूल्य गवाहियाँ भी हमने सुनी हैं। तो यंगचन चर्च में
저희들 이 양천교회에 이제 우리가 작년 이제 12월 이제 셋째 주 때인데요.
पिछले साल पिछले साल दिसंबर में, लगभग दिसंबर के तीसरे हफ्ते में,
그때에 그 어, 금요일 날인데 연락이 왔어요.
तो शुक्रवार का दिन था और किसी ने मुझे फ़ोन किया
어떤 한 어, 여자 목사님
और वो एक लेडी पास्टर थी और उन्होंने बताया कि यूट्यूब के द्वारा उन्होंने हमारा वचन सुना और वो कह रही थी कि वो हमारे चर्च आना चाहती है।
우리 이 통해서 그 교회를 한번 그래서 이제 금요일 날 오전 부인의 성경 공부가
तो फिर शुक्रवार को सुबह हमारा शादीशुदा बहनों का मीटिंग हो रहा था और तब वो आई।
저는 이제 강남교회에
तो तब मैं गांगनाम चर्च में था, इसलिए मैं उससे मिल नहीं सका।
그런데 그분이 뭐라고 이야기를 하느냐면 자기는 신학교도 나오고 그리고 16년 동안 전도사로서 교회도 시무도 하고 대학원 신학 대학원도 나오시고 또 목사도 안수도 받고 목회 활동도
लेकिन उस पास्टर ने क्या कहा, वो कहने लगी कि उसने थियोलॉजी स्कूल से अपनी पढ़ाई की थी और 16 साल एक पास्टर के रूप में उसने चर्च स्थापित किया था और उसने थियोलॉजी में पोस्ट ग्रेजुएशन भी किया था और फिर एक सीनियर पास्टर के रूप में वो अभिषिक्त हो गई थी और वो अपनी सेवकाई कर रही थी और वो बता रही थी कि चाहे मैंने दूसरे लोगों को सिखाया है, लेकिन जब उसने अपना खुद का मन देखा तो कह रही थी कि अपने मन में मेहनत से परमेश्वर विश्वास करने की कोशिश करके, पवित्र होने की कोशिश करके, व्यवस्था का पालन करने की कोशिश करके, वो कह रही थी कि चाहे मैंने ये सब किया तब भी मुझे ऐसा लगा जैसे दो प्रतिशत अभी भी मुझमें कोई कमी है और उस कारण वो एक डिप्रेशन में गिर गई और इस समस्या को वो सुलझा नहीं पाई।
남들은 가르쳤지만은 그러나 정작 자신의 마음에는 열심히 거룩하게 하려고 율법을 지키고 하고 해도 프로 부족한 그 2% 때문에 우울증이 왔다고 하더라고요. 이 문제를 해결할 수가 없어서 또 이제 남을 가르치는 목회자니까 자기의 마음 있는 이야기를 내놓지 못하고 혼자 고민만 하면서 그 마음에 채우지 못하는 그 2%의 그 고통 때문에 모르게
लेकिन क्योंकि वो पास्टर है जिसने दूसरों को सिखाया है, इसलिए वो अपने मन की बातें खुलेआम बोल नहीं सकी। तो अकेले ही वो चिंता में घिरी हुई थी और और अपने मन के इस दो प्रतिशत कमी को पूरा ना करने के कारण वो इतने आ, मतलब मुश्किल में घिरी हुई थी, लेकिन कोई इसके बारे में नहीं जानता था।
근데 한 1, 2년 전에 아들이 우연히 우리 강남교회를 알게 되고 몇 번 나갔다.
लेकिन लगभग एक या दो साल पहले उसके बेटे ने आ, उसे गंगनाम चर्च के बारे में कहीं से पता चला और वो हमारे चर्च एक दो बार आया।
그래서 그 아들이 강남교회를
तो उसने अपनी माँ को कहा कि मैं इस गंगनाम चर्च में जाना चाहता हूँ।
이 어머니가 강남교회 박옥수 목사님
तो उसकी माँ ने उसे कहा, वो कह रही थी कि गंगनाम चर्च, वो पास्टर पार्क का चर्च, बिल्कुल मत जाना, वो तो गलत शिक्षक है, तुम्हें उनसे नहीं सुनना चाहिए।
거기는 이단이야. 그 말씀 들으면 안 돼. 그래서 일단 이제 이 목사님은 여러 이단에 대해서 나름대로는 공부하신 분인데 안 된다고
तो इसलिए अब ये लेडी पास्टर, क्योंकि वो खुद पास्टर है और ऐसे गलत शिक्षकों के बारे में उसने बहुत जानकारी रखी हुई थी, इसलिए उसने अपने बेटे से कहा कि तुम वहाँ पे मत जाओ।
그러면서 이 아들이 이 박옥수 목사님 교회 정말 다른 것 같다라고
लेकिन उसके बाद उसका बेटा, उसके बेटे ने अपनी माँ से कहा कि माँ मुझे लगता है कि ये चर्च अलग है।
그래서 이제 박옥수 목사님에 늘 좀 생각하고 있다가 작년 이제 8월 달쯤 본격적으로 내가 목사님의
तो फिर ये औरत पास्टर ऑक्सो पार्क के बारे में सोचने लगी और फिर पिछले साल अगस्त के महीने में उसके मन में ऐसा मन आया कि पास्टर पार्क जो वचन प्रचार करते हैं मैं एक बार सुन के देखती हूँ, तो फिर आ, क्या ये पास्टर बाइबल के अनुसार सही बातें बोलते हैं या फिर क्या वो गलत शिक्षक है, गलत शिक्षा दे रहे हैं।
그리고 이 목사님의 말씀이 성경적으로 맞는지 아니면 이단인지 사이비인지 말씀을 들어보면 알지.
तो क्योंकि मैं भी बाइबल के बारे में बहुत जानती हूँ, मैं भी पास्टर हूँ, तो मैं भी ज़रूर अंतर पहचान पाऊँगी।
또
और ये सोच के उसने एक बार अगस्त महीने में पास्टर पार्क के यूट्यूब चैनल से पास्टर पार्क का वचन सुना।
네. 그래서 8월달 어느 날 잡고 목사님의 유튜브를 통해서 목사님 말씀을 들었다는 거예요.
लेकिन जब वो सुनने लगी तो फिर वहाँ पर बैठ के उसने लगातार छः घंटे तक पास्टर पाक का वचन सुना और उसके बाद उसने क्या गवाही दी?
근데 한 자리에서 6시간을 들으면서 이게 이제 여 목사님
वो कह रही थी कि मैं 45 साल से यीशु पे विश्वास कर रही थी और मैंने 20 साल से ज़्यादा सेवकाई की है, लेकिन मेरे मन में ये दो प्रतिशत समस्या जो सुलझ नहीं रही थी उस वजह से मैं बहुत बुरी तरीके से डिप्रेशन में गिर गई।
내가 예수 믿은 지 45년이 되었는데 내가 목회를 20년을 넘게 내가 했는데 내가 2%이 해결되지 않는 이 문제 때문에 마음의 우울증이 심각하게 왔는데 그 모든 문제가 6시간 말씀을 들으면서 자기 마음속에서 해결이 됐다.
लेकिन ये सारी समस्याएँ छः घंटों के दौरान जब मैंने पास्टर पाक के वचन सुने, वो सारी समस्याएँ सुलझ सकी। तो वो संदेश जो पास्टर पाक ने प्रचार किए थे कि कैसे 2000 साल पहले यीशु ने पहले ही क्रूस पर सब कुछ खत्म किया है, तो फिर वो कह सके कि हाँ, ऐसा नहीं कि मैं अपने खुद के मन से पवित्र हो सकती हूँ, लेकिन पहले ही उस एक चढ़ावे के द्वारा परमेश्वर ने जो पवित्र किए जाते हैं उन्हें सर्वदा के लिए सिद्ध किया है।
목사님의 전해주시는 메시지를 통해서 이미 2000년 전에 예수님 십자가에서 다 이루어졌네. 내가 뭘 열심히 해서 거룩하게 되는 게 아니라 내가 이미 제물로 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 했구나.
तो इन वचनों को सुनकर वो कह रही थी कि अपने मन में वो इतनी खुश हुई, लेकिन ये बातें उसने हमें तब नहीं बताई, लेकिन तब से शुरू करते हुए जितने भी पास्टर पाक के वचन यूट्यूब पर आए, चाहे वो रिट्रीट के प्रचार थे या सीएलएफ या ग्रैंड बाइबल सभा में किए हुए प्रचार, तो पास्टर पाक के किए हुए कितने भी प्रचार थे, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इन चार महीनों के दौरान उसने लगातार ये सारे वचन सुने।
마음에 기뻤답니다. 그때부터 시작해가지고 유튜브에 올라오는 온 목사님의 말씀, 뭐 수양회든 대전도 집회든 모든 말씀을 9월, 10월, 11월, 12월 넉 달 동안
और फिर उस दिन उसके मन में ऐसा आया कि मुझे और हिचकिचाना नहीं चाहिए, मुझे और ऐसे पीछे हटना नहीं चाहिए, तो मुझे भी गुड न्यूज़ मिशन में इस चर्च से जाके मिलना चाहिए।
그러면서 이제 그날은 내가 이상 내가 이제 그 기쁜 소식 선교회 교회를 가야 되겠다.
फिर उसने गुड न्यूज़ मिशन का चर्च ढूंढा, तो वो कांगसोगू नाम की जगह में रहती है, तो उसके लिए हमारा जो तो उसके लिए हमारा यांगचन चर्च सबसे नज़दीक पड़ता है, इसीलिए वो एक दिन हमारे चर्च आई।
그래서 이제 찾아보니까 이제 사시는 데가 구에서 사시는데 우리 양천교회가 가까워서 연락을 해온 거예요. 그래서 처음 만났지만은 그 여자 목사님, 그 목사, 진 목사님, 그, 그 마음에 목사님의 마음의 말씀을 들으면서 이미 우리 자매가 돼 있더라고요.
तो चाहे हम उससे पहली बार मिल रहे थे, लेकिन ये जो लेडी पास्टर थे, यहाँ पर जो हमारे पास्टर थे, उससे मिलकर तो उसने वो सारी बातें पास्टर को बताई जो भी उसने पास्टर पार्क से सुनकर अपने मन में पाई थी।
너무 기뻐하면서 내가 이제는 나를 숨길 수가 없어가지고 내가 이제 가야 되겠다 하고
तो ऐसे लग रहा था कि वो हमारे चर्च की ही बहन है। तो वो कह रही थी कि वो इतनी खुश है और कह रही थी कि मैं और अपने आप को छिपा नहीं सकती, इसीलिए मैंने सोचा कि मुझे यहाँ आना ही होगा। लेकिन उसी दिन शुक्रवार शाम को हम फॉर टू अस जो फिल्म है उसका शो उस चर्च में होने वाला था।
그날 For Unto Us 우리 강남교회에서 영화를 하는 날이었어요.
तो हमारी चर्च की बहनों ने उससे कहा कि हम गांगनाम चर्च अभी जाने वाले हैं क्योंकि हम क्रिसमस का एक फिल्म है जो साथ साथ देखने वाले हैं, तो क्या आप हमारे साथ चलना चाहोगे?
그래서 우리 강남교회에 그 크리스마스 영화를 가시겠느냐. 거기에 가시면은
तो अगर आप चलोगे तो हो सकता है आप वहाँ पे पास्टर पाक को मिल सकते हैं। तो फिर वो एकदम से कहने लगी कि हाँ मैं बिल्कुल जाना चाहती हूँ।
아, 나 그러면 가고 싶다.
तो फिर उसी दिन वो फिल्म देखने के लिए वो थोड़ी जल्दी आई
그래서 이제 그날 영화를 오후에 좀 일찍 오셨어요.
और जब मैं नीचे गया तो उसने भी मास्क पहना हुआ था और मैंने भी उस, उन्हें पहली बार देखा, लेकिन वो अचानक से मेरे पास आके कहने लगी, आप पास्टर Lee Hun Mok है, है ना?
그래서 이제 내가 이제 내려가 보니까 끼고 보지 않습니까? 이영훈 목사님이시죠? 더라고요.
और फिर पास्टर किम जोंग मेरे साथ बैठे हुए थे, उन्होंने कहा अच्छा आप पास्टर किम जोंग है, है ना?
그 다음에 옆에 김재홍 목사님 김재홍 목사님이죠?
और फिर कहने लगी कि मैं पास्टर ओक्सुपाक के सारे वचन सुन चुकी हूँ और यूट्यूब के द्वारा हमारे मिशन के जितने भी पास्टर्स हैं उन सबके वचन भी मैंने सुने हैं।
나는 박옥수 목사님 말씀 다 듣고요. 그리고 또 유튜브에 올라오는 선교회 선교사님 말씀, 목사님들 말씀 다 들었다는 거죠.
넉 달, 다섯 달 동안에
तो लगभग चार पाँच महीनों के दौरान जब वो वचन सुन रही थी तो वो सारे वचन उसने सुने।
그러니까 이야기를 하면서 반가워하고 있는데 이제 목사님께서 이제 엘리베이터에서 나오시는데 제가 쫓아가가지고 목사님 목사님 이분은 여자 목사님인데 45년 동안 그 진리를 찾지 못해서 막 우울증이 걸리고 막 고통하고 괴로워하다가 지난 8월 달에 목사님 말씀을 한 자리에 6시간
और जब हम बात कर रहे थे तब पास्टर पार्क एलिवेटर से नीचे आए और वो लॉबी में जैसे आने ही वाले थे तो मैं उनसे मिला और मैंने कहा कि पास्टर ये एक लेडी पास्टर है जो 45 सालों के दौरान सत्य को नहीं आविष्कार कर सकी और इसलिए वो डिप्रेशन से गुजर रही थी, बहुत पीड़ा में थी, लेकिन पिछले साल अगस्त में उन्होंने आपका वचन सुना और लगातार उन्होंने उस दिन छः घंटों तक आपका वचन सुना।
45년 동안 마음의 죄의 문제, 율법의 문제, 신앙의 길을 알지 못했던 그 길을 거기서 다 깨우치게 되고 발견하게 되고 그때부터 8, 11월, 12월, 5개월 동안 제 목사님 말씀을 듣고 오늘 이제 찾아오셨습니다.
और 45 सालों के दौरान जो पापों की समस्या या व्यवस्था की समस्या या आत्मिक जीवन का सही रास्ता ना जानने की जो समस्या थी, वो सारी समस्याओं के बारे में वो आविष्कार कर सकी और वहाँ से अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर पाँच महीनों के दौरान उसने आपका सारा वचन सुना है और आज वो आखिरकार हमारे चर्च आई है।
목사님 너무 반가워하시면서 진 목사님하고 반갑게 맞이해주시고 그때부터 이제 우리 진 목사님은
तो पास्टर पार्क उनसे मिलके इतने खुश हुए और फिर उस लेडी पास्टर से पास्टर मिले, उनका स्वागत उन्होंने किया और तब से हमारे चर्च की एक बहन के समान वो अब हमारे चर्च की सभी मीटिंग्स में आती है।
잘 나오고 계시거든요. 그리고 이제 저희들 교회에 와서 마지막 마지막 주일날
और पिछले साल के जो आखिरी संडे सर्विस की सुबह में उन्होंने अपने उद्धार की गवाही भी बांटी।
구원받은 간증을
तो वो सुन के हम अपने मन में इतने धन्यवादी हुए।
마음에 너무 감사합니다.
उनका नाम पास्टर जिन है, तो वो कहने लगी कि आप मुझे प्लीज़ पास्टर जिन मत बोलिए, आप मुझे बहन करके बुलाइए।
우리 진 목사님에게 목사님 저를 십시오. 입니다.
तो अब हम उनको सिस्टर जिन बुलाते हैं।
그래서 이제
और वो कहती है कि जब वो सिस्टर जिन सुनती है तो वो शब्द सुन के वो इतनी खुश हो जाती है।
그 자매님이라는 소리를 행복해 하시거든요. 여러분 코로나로 인해서 직접 우리가
तो दोस्तों, कोरोना के वजह से चाहे हम व्यक्तिगत रूप से लोगों से मिल नहीं पाए, लेकिन यूट्यूब के माध्यम से ना केवल ये सिस्टर जिन, लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं जो परमेश्वर का वचन सुन सके।
찾아가지 못했지만 유튜브를 통해서 우리 진자매님뿐만 아니라 얼마나 많은 사람들이 이 말씀을 듣고 용기가 없어서 우리를 찾아오지는 못했지만
तो चाहे वो मतलब आ, हमारे सामने आके हमसे मिले नहीं हैं, लेकिन इस पापों की क्षमा का सुसमाचार सुन के बहुत लोग इतने खुश हैं और वे पापों की क्षमा को प्राप्त कर सके हैं, ऐसा विश्वास मैं करता हूँ।
복음을 듣고 많은 기뻐하고 행복해하고 죄 사함을 받은 많다고 생각이 저는 오늘 창세기 1절을 읽었습니다.
तो आज मैंने उत्पत्ति एक का एक पढ़ा है। तो आज जब मैंने उत्पत्ति अध्याय एक को एक में मेरे मन से देखा तो मैं बहुत धन्यवादी हुआ।
저는 오늘 이 창세기 1장 1절을 보면서 제 마음속에
तो बाइबल के ये जो वचन है
이 성경 말씀은 모세가 BC 1499년 이스라엘 백성들이 애굽에서 이제 탈출을 해서 홍해를 건너고 광야에 와서 시내산에서 40일 동안 있으면서 하나님 앞에 받은 그 율법, 그게 이 성경이 모세 오경이라 하죠.
चौदह सौ इक्यानबे बीसी में जब मूसा के साथ इज़राइलियों ने जंगल को पार किया और वे कनान की भूमि में आए, तब मूसा चालीस दिन सिनै पर्वत पर परमेश्वर के सामने था और वहाँ पर उसे व्यवस्था प्राप्त हुई और उसे मूसा की पांच किताबें कहा गया है।
창세기, 출애굽기, 민수기, 신명기, 이 모세의 오경을 하나님의 불러주시고 모세가 기록한 이 말씀인데, 유대인들은 어, 구약 39권이 있고 신약 27권은 아니죠.
तो ये मूसा की जो पांच किताबें हैं, उत्पत्ति, निर्गमन, लेवी व्यवस्था, व्यवस्था विवरण, गिनती, तो हम मानते हैं कि बाइबल की जो छियासठ किताबें हैं उनमें से पुराने नियम में जो किताबें हैं उनमें से इन पांच किताबें कहा जाता है कि मूसा ने लिखी थी।
69권을 믿는데 구약의 39권 가운데서 그들은 성경은 기록한 책이다.
और इनको बाइबल में से भी बाइबल कहा जाता है, खास करके उत्पत्ति उनमें से सबसे बड़ी किताब मानी जाती है।
성경 중에 성경이다라고 하고 그 중에도 창세기라고 이야기하고 또 그 중에서도 창세기 1장이라고 이야기를 하는데 저는 오늘 창세기 1장 1절에서 성경을 읽었는데 이런 이 말씀 지금부터 3,500년 전에 모세가 하나님께 받아 기록해놓은 이 책이 오늘 우리가 이 시대에까지 이 성경의 책이 정확하게 이 말씀이 우리에게 전달되어졌다는 게 그게 너무 감격스러웠습니다.
और वहाँ पर उत्पत्ति अध्याय एक तो आज मैंने उत्पत्ति एक का एक पढ़ा तो ये जो वचन है, मूसा ने लिखा और उसको साढ़े तीन हज़ार साल पहले ये वचन प्राप्त हुए, लेकिन ये वचन आज भी हमारे साथ है। ये बाइबल इतने स्पष्ट रूप से लिखी गई है और आज तक भी हम तक पहुंचाई गई है। ये बात मन को छू लेने वाली है। दोस्तों तो चाहे हमारे पास वो ओरिजिनल बाइबल नहीं है
여러분 성경의 원본은 지금 없지요. 그 원본을 뺏겨지는 사본, 또 그 사본에 뺏겨지는 또 사본, 또 뺏겨지는 그 사본들이 해서 지금까지 그 마소라 사본이라고 해가지고 지금부터 한 천년 전에 기록된 게 성경이 가장 오래된 거라고 하고 있었는데 1947년도에 이스라엘의 사해의 쿰란 지역의 한 동굴에 발견한 사해사본이라 하죠.
तो ओरिजिनल बाइबल तो चाहे हमारे पास नहीं है, ओरिजिनल बाइबल को बार बार जैसे कॉपी किया गया बार बार उसको कॉपी किया गया और इस प्रकार तो मसेरा की गुफाओं में उन्हें वो पत्रियाँ मिली और सबसे पुराने जो डेड सी स्क्रोल्स है वो वहाँ पर प्राप्त हुए। वहाँ पर एक छोटी सी गुफा के अंदर तो उन पत्रियों को डेड सी स्क्रोल्स कहा गया है, क्योंकि उन दिनों में कुछ चरवाहे थे जो अपनी भेड़ बकरियों को चरा रहे थे तो कोई एक भेड़ गुफा में गायब हो गई।
이 양치기 소년이 자기 양을 찾으러 다니다가 찾으러 다니다가 어느 한 동굴을 발견을 하고 그 안에 들어가기가 이제 들어오니까 돌멩이를 가지고 그 안을 힘껏 던졌는데 쨍그랑 하는 소리가 났다고 합니다.
तो ये चरवाहा उस गुफा में अंदर जाना नहीं चाहता था, इसलिए उसने गुफा के अंदर एक पत्थर फेंका, लेकिन अचानक से उसको कोई तेज आवाज़ सी आई। इसलिए जब उसने अंदर जाके देखा तो जब वो अंदर गया तो उसने देखा कि मिट्टी के बर्तनों में ये सारी पथरियाँ रखी हुई थी और कहा जाता है कि
그래서 거기에 이제 횃불을 켜고 들어가 보니까 그 항아리에 그 무슨 두루마리로 된 양피지로 되어 있는 책이 있는 걸 보니까 그걸 보고는 돌통상에 헐값에다가 팔아넘겼다 하더라고요.
वो फिर पूरी दुनिया में प्रकट की गई और उसको डेड सी स्क्रोल्स कहा जाता है।
그러면서 그게 이제 세상에 알려지게 되면서 그게 이제 그 사해사본이라고 하죠.
तो उस चरवाहे ने जिसने उस गुफा का आविष्कार किया तो ना केवल उस गुफा में लेकिन आसपास के बहुत सी गुफाओं में ऐसी पत्रियाँ प्राप्त हुई जिसके द्वारा बाइबल लिखी गई।
그 양치기 소년이 발견한 그 동굴 주변에 11개의 동굴에서 많은 성경의 사본들이 나왔다고 합니다.
तो कुछ इंक से लिखी गई थी, कुछ कोई और प्रकार की चीज़ों से लिखी गई थी।
그 양피지에 기록되고 파피루스에 기록된 그 책들이 발견되어졌는데 그 이제 책들을 하나하나 제일 먼저 발견한 게 이사야 성경책이었는데 그뿐만 아니라 이제 뭐 창세기도 발견되고 출애굽기도 발견되고 레위기도 발견되고 그래 하나 한 부분 한 부분을 모아서 성경학자들이 정확하게 그 히브리어를 연결을 시켜 보니까 오늘 우리가 가지고 있는 이 성경 구약 성경하고 하나도 틀리지 않고 정교하게 일치가 되는 부분들을 보고는 너무 감격스러워했다 하더라고요.
तो उनको ये सारी किताबें मिली तो उसमें से सबसे पहली किताब यशायाह थी। तो इतना ही नहीं, लेकिन उत्पत्ति, निर्गमन, लेवी व्यवस्था व्यवस्था विवरण, तो एक एक करके इन सब किताबों को इकट्ठा किया गया और बाइबल के विद्वानों ने जब इसे जोड़ने की कोशिश की तब इब्रानियों भाषा के द्वारा तो ये जो बाइबल आज हमारे हाथों में है, ये पुराना नियम जो आज हमारे पास है, तो उन्होंने देखा कि उसमें से इतने सारे हिस्से बिल्कुल उन पत्रियों से मिलते जुलते थे और इसलिए उन गुफाओं में प्राप्त की गई ये जो पत्रियाँ थी, ये सब आ, कहा जाता है कि तीसरी सदी में लिखी हुई पत्रियाँ है।
그 이제 사해사본이 발견되어져 있는 그 책이 지금부터 2세기, 3세기 전,
तो इसलिए ये जो किताबें हैं ये इतनी ज़्यादा बहुमूल्य है।
예? 기원전 2세기, 3세기에 기록된 그런 책이라 하니까요.
और बाइबल की कुछ किताबें ऐसी भी है जो यीशु मसीह के जन्म से पहले लिखी हुई थी, तो उनका भी आविष्कार हुआ, वो कुछ और गुफाओं में प्राप्त हुई।
이게 얼마나 가치가 있는 책입니까? 그러면 예수님 탄생 이전에 기록된 그 성경책이 그 사해의 쿰란 동굴에서 발견이 되어졌는데 저는 이 부분을 보면서 하나님이 이 성경책을 오늘 이 시대에 우리에게까지 정확하게 이 성경이 보존되어졌다는 것이 너무 감격스럽고 3500년에 모세가 시내산에서 하나님께 받아서 기록한 하나님 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라 이 말씀.
तो जब मैं ये सब देखता हूँ तो सच में बाइबल की इन किताबों के द्वारा परमेश्वर हम लोगों को जो इस सदी में जी रहे हैं, ये बाइबल इतने बहुमूल्य रूप से, स्पष्ट रूप से अभी तक संभाल के रखी गई है। तो ये बात सच में हमारे मन को छुए बिना नहीं रह सकती। साढ़े तीन हज़ार साल पहले तो मूसा ने सिनै पर्वत पर ये वचन प्राप्त किए और उसने इन वचनों को दर्ज किया और उसने कहा, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था।
그리고 땅은 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊은 위에 있고 하나님의 신은 수면에 운행하시니라는 이 말씀. 여러분 천지 창조를 어떻게 인간이 알겠습니까?
ये वचन तथा परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था। तो मनुष्य कैसे इस सृष्टि के बारे में जान सकता है, आकाश और पृथ्वी, क्योंकि मनुष्य तो पैदा भी नहीं हुआ था, लेकिन असल में परमेश्वर ने इसे दर्ज किया है और 3500 साल से भी ज़्यादा इस बाइबल को सुरक्षित रखा गया और आज मैं और आप इस बाइबल को पढ़ सकते हैं।
인간이 태어나지도 않는데 그런 하나님의 계시로 모세가 그것을 기록했고 그 성경이 3500년 지난 동안에 지켜왔고 오늘 내가 성경을 읽을 수 있고 여러분 이 성경을 읽을 수 있다는 게 이 성경이 너무 그러면 성경 중에 성경이 모세 오경이고 모세 오경에서도 또 창세기를 하고 창세기에서도 또 1장이라면 그러면은 1장 1절에서 2절 3절에 오늘 우리가 읽었던 이 성경 안에는 얼마나 놀라운 하나님의 섭리가 함축되어져 있겠나 하는 그 생각이 들어지고요.
ये बहुत ही अद्भुत बात है। तो मूसा की इन पाँच किताबों को बाइबल के अंदर भी बाइबल कहा जाता है और उनमें से भी सबसे बड़ी किताब उत्पत्ति की किताब है और उसमें से उत्पत्ति अध्याय एक, उसमें से एक, दो और तीन, परमेश्वर की अद्भुत दूरदर्शिता वो इन कुछ शब्दों में जैसे दर्ज है।
그리고 구약 성경은 오실 예수님에 대하여 기록을 했다면 신약 성경은 오신 예수님을 기록한 게 아니겠습니까?
तो पुराने नियम में उस यीशु की बात की गई है जो कि आने वाला था और फिर नया नियम उस यीशु की बात करता है जो आ चुका था।
우리 예수님이 요한복음 5장에서 5장 39절입니다.
यूहन्ना पाँच के उनतालीस में यीशु ऐसा कहता है, तो आइए बाइबल में ढूंढते हैं यूहन्ना पाँच का उनतालीस।
성경 찾아보겠습니다. 요한복음 5장 9절을 우리 예수님이 베데스다 연못에 38년 된 병자를 고치시고 그리고는 거기에 그 유대인들하고 대화를 하는 내용이 나오는데요.
तो यहाँ पे यीशु मसीह बेथेस्दा के कुंड पे इस व्यक्ति से मिलता है जो अड़तीस वर्ष से बीमार था और वहाँ पर वो आ, उन लोगों के साथ बातचीत करता है।
자, 거기에 39절에 보니까 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다.
तो अगर आप यूहन्ना पाँच के उनतालीस को देखें, तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढते हो क्योंकि समझते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलता है और ये वही है जो मेरी गवाही देता है। तो यीशु भी वही कहता है कि पवित्र शास्त्र मेरे विषय में, यीशु के विषय में बात करते हैं।
예수님도 이 성경은 나에 대해서 이야기를 하는 거다.
उत्पत्ति से लेकर पुराने नियम में जित ये सारी उनतालीस किताबें यीशु की बात करते हैं।
창세기에서부터 구약의 39권 모두가 예수님에 관하여 기록한 거다. 그리고는 또 46절을
और फिर छियालीस में ऐसा लिखा है, आइए एक बार वो पढ़ते हैं।
46절에 뭐라 했냐면은 모세를 믿었다면 또 나를 믿었으니 이는 그가 내게 대하여 기록하였습니다.
क्योंकि यदि तुम मूसा का विश्वास करते तो मेरा भी विश्वास करते, इसलिए कि उसने मेरे विषय में लिखा है।
예, 그러면은 모세 오경에 또 뿐만 아니라 그 성막에 관한 이야기 그리고 절기, 규례, 율례 그 모든 이야기는 예수님에 관련된 이야기, 특히 성막 같은 경우는요, 그야말로 그냥 예수님입니다.
हाँ, मूसा की पाँच किताबों में, और ना केवल यहाँ पर, तो मूसा की पाँच किताबों में, लेकिन तंबू की कहानी में भी, सभी व्यवस्थाओं में, तो फसह का पर्व, तो असल में ये सब कुछ जो है यीशु की ही बात करते हैं।
예?
तो ये सब जो है यीशु के बारे में ही बात कर रहे हैं।
등대도 예수님, 떡상도 예수님, 향단도 예수님, 또 속죄소도 예수님, 성막의 번제도 예수님, 기둥도 예수님, 성막의 문도 예수님, 문의 색깔, 네 가지 색깔, 자색, 청색, 예, 동색, 흰색, 그 색깔도 예수님이고,
और होम बलि की वेदी, पीतल की हौदी, तो चार प्रकार के जो कपड़े इस्तेमाल किए गए थे और उसके चार अलग अलग रंग, ये सब असल में यीशु को ही दर्शाते हैं। और फिर तंबू के अंदर जो पाप बलिदान है और जो याजक है वो भी यीशु को दर्शाता है।
그리고 그 성막 안에 있는 속죄 양도 예수님이고, 또 내 제사장도 예수님의 모습이 나오고, 그러면 구약은 전부 예수님에 관한 이야기라면 그런데
तो पुराने नियम में असल में सब यीशु की बात हो रही है। लेकिन दुख की बात यह है कि जो यहूदी लोग थे, जब उन्होंने इस पुराने नियम को पढ़ा तो वे कभी भी यीशु को नहीं देख पाए।
그 구약을 읽으면서 예수님이 전혀 안
वे यीशु को उसमें देख नहीं सके, वो यीशु जो 2000 साल पहले आया था।
예수님을 찾아내지 못하고 있거든요.
तो वे उसे मसीहा नहीं समझते, वे अभी तक मसीहा का इंतज़ार कर रहे हैं।
2000년에 오신 그 예수님은 메시아라고 생각 안 하고 있고 지금도 기다리고 있거든요.
लेकिन जहाँ तक अन्य जातियों का सवाल है, उत्पत्ति अध्याय एक के एक से लेकर पुराने नियम की सारी किताबें, हम कितना आविष्कार कर पाते हैं कि ये सब असल में यीशु की बात कर रहे हैं।
이방인 오늘 창세기 1장 1절부터 우리는 구약의 성경 속에서 얼마나 예수님에 관한 이야기를 우리가 발견할 수 있지 않습니까?
तो कैसे यीशु का स्वरूप असल में हम हर जगह पे देख सकते हैं, खास करके यशायाह में यीशु की इतनी बातें लिखी हुई है, लेकिन यहूदी लोग ये नहीं जानते कि ये सारी बातें असल में यीशु की ही बारे में है।
예수님의 모습이 얼마나 많습니까? 특히 이사야 성경에는 예수님에 관한 이야기가 얼마나 많이 나옵니까? 그런 유대인들은 그 예수님에 대해서 모르더라고요. 예수님도 그가 내게 대하여 기록하였다라고 이야기했습니다.
तो यीशु भी क्या कहता है? इसलिए कि उसने मेरे विषय में लिखा है।
그러면 오늘 창세기 1장 1절 태초에 천지를 창조하시니라.
और आज उत्पत्ति एक के एक में आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की।
천지라고 한다면 이 우주, 만물, 그리고 이 우리 인간 그 천지를 창조하시니라.
तो आकाश और पृथ्वी क्या है? तो ये पूरा विश्व, ये इंसान, मनुष्य। तो लिखा है कि परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। तो सबसे पहले क्या है?
여기에 하나님이 자 성경에 제일 먼저 태초에 하나님이 창조하셨다.
आदि में परमेश्वर ने बनाया। तो ये पूरी सृष्टि, मनुष्य, तो ये एक वाक्य भी इतना अद्भुत है।
우주를 만물을 인간을 이 한마디 안에도 얼마나 놀랍습니까?
तो फिर क्यों इंसान इतना दुखी है? अगर परमेश्वर उनके मन का केंद्र होगा, परमेश्वर अगर उनका प्रभु है, अगर परमेश्वर उनके जीवन की विषय वस्तु बने, लेकिन इंसान इसके बजाय जब उन्होंने भले और बुरे के ज्ञान के फल को खाया, शैतान ने उन्हें बताया कि तुम्हारी आँखें खुल जाएँगी और तुम परमेश्वर के तुल्य हो जाओगे।
왜 인간이 불행합니까? 하나님이 중심이 되고 하나님이 주어가 되고 하나님이 인생의 축이 되어야 되는데 인간이 하나님이 아니라 인간이 선악과를 선악과를 네 눈이 밝아 하나님 같이 된다. 네가 하나님이 되라 그 말이 아니겠습니까?
तो मनुष्य परमेश्वर के तुल्य बन जाना मतलब मनुष्य केंद्र बन गया, वे मालिक बन गए, वे अपने जीवन के खुद विषय वस्तु बन गए।
하나님이 된다는 인간이 하나님 된다는 이야기는 인간이 중심이 된다는 거예요. 인간이 인생의 축이 되고 인간이 주어가 된다면 그건 불행의 시작이라는 것이죠.
तो फिर इंसान क्यों दुखी है? क्योंकि परमेश्वर उनके मन का केंद्र होना चाहिए, लेकिन उसके बजाय मैं स्वयं अपना केंद्र हूँ।
그래서 인간은 왜 불행합니까? 하나님이 되는데 내가 중심이 되고 하나님이 어떻게 보시는가, 하나님이 어떻게 말씀하셨는가 보다는 내가 어떻게 생각하고 있다, 내가 어떻게 지금 보고 있느냐, 그렇게 보고 있다면 그것은 불행이라는 것입니다.
परमेश्वर इसे कैसे देखता है, इसके विषय में परमेश्वर क्या कहता है, लेकिन ये सोचने के बजाय मैं इसके बारे में क्या सोच रहा हूँ, मैं इस चीज़ को कैसे देख रहा हूँ। तो अगर आप इस प्रकार देख रहे हैं तो इसका मतलब, इसी का मतलब दुख और श्राप है।
그건 저주라는 것이죠.
लेकिन हम जो आत्मिक जीवन जी चुके हैं, हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं।
그런데 우리가 신앙을 하게 되고 우리가 예수님을 믿게 되고 우리가 십자가의 죄를 씻으면서 오늘 우리를 우리 중심에서도 하나님 중심으로 옮길 수 있도록, 그래서 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라.
जब हमारे पाप क्रूस पे धोए गए तो हमारे इस केंद्र से लेकर अगर हम अपना ध्यान यीशु मसीह पर शिफ्ट करें, तो इसलिए यहाँ पे वचन कहता है कि आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की।
태초에 하나님이 우주와 만물과 인생, 태초에 하나님이 나를 창조하시니라 이렇게 읽는다면 우리 인생 모든 건 하나님 중심이 되지 않겠느냐는 것입니다.
तो उसने इस पूरे विश्व को बनाया, मनुष्य को बनाया, सब कुछ बनाया। तो दूसरे शब्दों में अगर आप इसे पढ़े तो आदि में परमेश्वर ने मुझे बनाया। तब हमारे जीवन में सब बातों में क्या परमेश्वर हमारा केंद्र नहीं होगा?
이 모세가 기록한 정말 중요한 1장의 제일 첫 서두에 하나님이 천지를 창조하신다.
तो फिर ये बहुत ही ज़रूरी शब्द जो मूसा ने अध्याय एक के एक में दर्ज किए हैं, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की।
하나님이 만드시고 우리는 그의 피조물이라 말입니다.
इसका मतलब परमेश्वर ने बनाया और हम उसकी सृष्टि है। तो हम इंसान, अगर परमेश्वर हमारा मालिक और प्रभु है और अगर हम उसकी बनी हुई सृष्टि होंगे तो फिर कितना आशीषित हमारा जीवन हो सकता है।
우리의 인생이 하나님이 주인이 되고 우리가 피조물이 되어졌다는 사실만 안더라, 안다 하더라도 우리 인생이 얼마나 복된 삶을 살. 자, 그 다음 2절을, 2절 뭐라고 이야기합니까?
तो दो में लिखा है,
있습니까? 땅은 혼돈하고 공허하며 흑암이 그 잘 아는 말씀입니다.
पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था। तो हम इस वचन को अच्छी तरह जानते हैं।
땅의 모습은 혼돈하고 공허하고 흑암이 깊음이었다.
और पृथ्वी बेडौल थी, सुनसान थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था।
혼돈하다는 건 엉켜져 있고 무질서하다는 이야기 아니겠습니까?
तो बेडौल होना क्या होता है? जिसका कोई आकार नहीं है और सुनसान मतलब वहाँ पे कोई नहीं है, कुछ नहीं है और गहरे जल पे अंधकार था, तो इसका मतलब ये गहरे अंधकार में गिरा हुआ है।
그리고 공허라는 건 텅 비어 있고 흑암이라는 건 깊은 어두움 속에 있다는 거죠. 근데 이 하나님의 신은 수면 위에 운행합니다.
लेकिन उस समय परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था।
이 지구는 물이 덮여져 있었다고 이야기합니다.
तो कहते हैं कि कहते हैं कि पूरी पृथ्वी जो है जल से ढापी हुई थी और फिर परमेश्वर का आत्मा जल पे मंडराता है।
그런데 수면 위에 하나님이 운행하시니라.
इसका मतलब क्या है?
이 말씀을 통해서 제 마음속에 참 감사한 뭐냐면 운행이라는 단어가요.
यहाँ पे परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता है। तो इस वचन के द्वारा मेरे मन में परमेश्वर के प्रति एक बहुत धन्यवादी मन आया। तो यहाँ पे लिखा हुआ है मंडराता था, तो ये जो शब्द है मंडराता था, तो इंग्लिश में इसे हॉवरिंग लिखा हुआ है।
이 운행이라는 단어가 영어 성경으로 보니까 hovering이라고 되어 있더라고요. Hover, hovering. 예, hovering이라고 되어 있는데 우리가 지지, 지지난주에 케냐에 우리 김요한 성경 이제 케냐의 사역자를 성경 줌으로 이야기를 하다가 이 대목을 이야기를 하면서 제가 이제 김요한 목사님한테 그 영어 성경에 나오는 운행이란 단어가 허, hovering, hovering이라고 되어 있는데 그 hovering이라는 뜻이 뭡니까?
तो पिछले से पिछले हफ्ते केन्या में हमने बाइबल सभा किया था केन्या के कुछ पास्टरों के साथ, और हम जब इसी विषय पर बात कर रहे थे तो वहाँ पर पास्टर किम योहान भी थे और केन्या के कुछ और पास्टर्स भी थे। तो इसी विषय पे हमारी बात हो रही थी। तब आ, मैंने पास्टर किम योहान से पूछा
하고 내가 물어봤어요.
कि यहाँ पे जो इंग्लिश शब्द क्या है, कोरियन शब्द बताने के बाद, तो उन्होंने बताया हॉवरिंग।
그러니까 이제 성경적으로 답은 안 하고 보통 이 hovering이라는 뜻은 이 헬리콥터가 프로펠러를 타고 이 프로펠러를 움직여서 헬리콥터가 지금 이, 이 날개를 이 움직이는 이런 부분이라고 이야기를 하는 어.
तो मैंने पूछा हॉवरिंग का मतलब क्या होता है? तो उन्होंने बाइबल के अनुसार उसका अर्थ नहीं समझाया, लेकिन उन्होंने बताया कि हॉवरिंग शब्द का अर्थ क्या होता है कि अगर कोई हेलीकॉप्टर जब प्रोपेलर के साथ वो चलता है उदाहरण के लिए, तो जहाँ पे उसके विंग्स तो हिल रहे हैं लेकिन वो फिर भी एक ही जगह पर स्थिर है, तो उसको हॉवरिंग कहते हैं।
그 다음에 이 hovering이라는 이 단어가 똑같은 단어가 쓰여지는 데가
तो एक और ऐसी जगह है जहाँ पर हॉवरिंग ये शब्द इस्तेमाल किया गया है, तो ये व्यवस्था विवरण बत्तीस में लिखा हुआ है।
신명기 32장 11절의 말씀에서 그렇게 나오더라고요. 자, 화면에서 나왔습니다.
ग्यारह, जैसे उकाब अपने घोंसले को हिला हिला कर अपने बच्चों के ऊपर ऊपर मंडलाता है, वैसे ही उसने अपने पंख फैलाकर उसको अपने परों पर उठा लिया।
마치 독수리가 그 보금자리를 어지럽게 하며 그 새끼 위에 너풀거린다는 그 너풀거린다는 게 이제 hovers라고 돼 있단 말입니다. Hovering, hovers.
यहाँ पे भी लिखा है मंडलाता है।
그러면은 이 성경이 지금 현재 이 독수리가 알을 품고 있습니다.
तो ये जो शब्द है वचन के अंदर एक उकाब, तो वो अपने अंडों को से रही है और उसके बच्चे जब बाहर आते हैं तो वो अपने बच्चों को खिलाती है, उसकी देखभाल करती है और हमेशा उसके ऊपर ऊपर मंडलाती है।
그리고 알을 깠습니다. 새끼를 품고 새끼를 먹이고 새끼 위에 어미가 일하고 있는 모습이라는 것이죠. 너풀거리라는 게.
तो इसी को हम रक्षा करना कहते हैं या अपने बच्चों को ट्रेनिंग देना कहते हैं ताकि वो भी मजबूत उकाब बन सके।
그래서 이 새끼를 보호하고 지키고 교육하고 훈련하고 강한 독수리가 되도록 이끌어주는 그 모습을 오늘 신명기 32장 11절에 담았단 말입니다.
तो यही व्यवस्था विवरण बत्तीस का दस में लिखा है। तो जब ये हॉवरिंग शब्द को मैं देख रहा था, जिस प्रकार परमेश्वर भी हमारे ऊपर मंडराता है, जिस प्रकार एक उकाब, तो जैसे एक उकाब अपने बच्चों के ऊपर ऊपर मंडराता है, उसकी देखरेख करते हैं और वो क्या कर रहे देखती है।
그러면은 이 hovering이라는 이 하나님의 운행이라는 것은 독수리가 새끼를 품고 새끼 위에 너풀거리고 있는 새끼를 보호하고 있는 이 모습이라는 것이죠. 그렇게 생각하니까 제 마음에 야 창세기 1장 2절의 말씀이 너무 좋은 거예요.
तो ये वचन देख के मुझे लगा कि अच्छा, उत्पत्ति अध्याय एक का ये दो इतना अद्भुत है।
우리는 혼돈하고 공허하고 흑암이 깊음 위에 있지만 이제 하나님의 신이 오늘 우리를 위하여 날개를 펴시고 이제 일하기.
हम जो बेडौल थे, जो सुनसान थे, जिनके ऊपर अंधकार छाया हुआ था, लेकिन परमेश्वर का ये आत्मा लगातार अपने परों को हमारे ऊपर फैलाकर हमारे लिए काम कर रहा है।
하기를 시작하더라는 것이죠. 그리고는 3절에 하나님이 가라사대 빛이 있으라 하심에 그 빛으로 길을 이끌어 주시다는 거죠.
और तीन में लिखा है, उजाला हो और उजाला हो गया। तो इसी उजाले की ओर परमेश्वर हमारी अगुवाई कर रहा है।
빛은 뭡니까? 빛이 있으라 한다는 이야기는 어두움이 물러갔고 라고 이야기를 하시잖아요.
और ये उजाला, ये ज्योति कौन है? जब उजाला आता है, इसका मतलब अंधकार चला जाता है।
빛이 비치라는 이야기는 어둠이 물러갔고 빛이 비치라는 혼돈이 물러갔고 공허가 물러갔고 흑암이 물러갔어.
तब जब ज्योति चमकती है तो अंधकार गायब हो जाता है। और जब ये ज्योति चमकती है, तब ये तब ये जो बेडौल है, जो सुनसान है, वो सब दूर हो जाता है।
혼돈이 이제는 하나님의 그 질서를 잡아주시고 하나님의 섭리와 조화를 만들어 주시고 그 공허가 하나님으로 가득 충만하게 해주시고 흑암이 하나님의 빛으로 말미암아 기쁨과 행복으로 바꾸는 그 일들을 하나님의 신이 수면에 운행하시니라라는 그 말씀 안에 들어있는 거예요.
और उसके बाद परमेश्वर का जो क्रम है, और तब से वो बेडौल नहीं है, और फिर परमेश्वर की दूरदर्शिता वहाँ पर होती है, और वो जो सुनसान है वो परमेश्वर से भर जाता है, और फिर वो अंधकार परमेश्वर की ज्योति से खुशी में और आनंद में बदल जाता है। और ये वो काम है जो परमेश्वर का आत्मा तब करता है जब वो पृथ्वी पर मंडराता है। तो पुराने नियम में
히브리어에서도 라하프라고 이야기하더라고요.
तो इब्री भाषा में भी उसको रहाफ कहा गया है।
이 운행이라는 이 단어가
तो मंडराना इस शब्द के लिए इब्री भाषा में रहाफ कहा जाता है।
이 라하프라는 이 단어를 또 한 번 사용한 데가 어디냐면 아까 말씀드렸습니다.
तो ये शब्द व्यवस्था विवरण बत्तीस के ग्यारह में भी लिखा हुआ है।
신명기 32장 11절에 독수리가 날개를 덩풀거리는 것이 히브리어로 또 라하프라고 하더라고요.
तो जहाँ पे लिखा हुआ है कि अपने बच्चों के ऊपर ऊपर मंडराता है, तो इब्री भाषा में भी वही शब्द है रहाफ। तो अगर आप उससे पहले दस में देखें, उसने उसको जंगल में और सुनसान और गरजने वालों से भरी हुई मरुभूमि में पाया।
자, 그런데 그 앞에 10절을 우리가 한번 보면요. 10절을 보면 여호와께서 그를 황무지에서 짐승을 부르짖는 광야에서 그런다니까 만나시고 보위하시고 보호하시고 자기 눈동자 같이 지키셨도다.
उसने उसके चारों ओर रहकर उसकी रक्षा की और अपनी आँख की पुतली के समान उसकी सुधि रखी। तो ये वचन और ग्यारह, तो ये दोनों ही वचन जुड़े हुए हैं।
요 구절하고 또 11절 구절하고 역시 창세기 1장 2절의 구절하고 너무 맞는 거예요.
तो ये बिल्कुल उत्पत्ति अध्याय एक के दो के समान है। तो मैं भी इब्री भाषा तो नहीं जानता, लेकिन यहाँ लिखा है, यहाँ पे भी जंगल और फिर सुनसान और गरजने वाले मरुभूमि, तो इब्री भाषा में भी ऐसे लिखा हुआ है कि पृथ्वी बेडौल है, सुनसान है, अंधकार से भरी हुई है।
저는 뭐 히브리어를 잘 모릅니다만은 여기서 황무지에서 그리고 광야에서 하는 이 히브리어가 그 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암의 깊음 위에 있는 이 단어하고 같은 내용이라고 하네요.
तो इब्री भाषा में भी बिल्कुल ऐसे ही शब्द इस्तेमाल किए गए हैं। तो ये पृथ्वी जो सुनसान थी, जो बेडौल थी, जो अंधकार से भरी हुई थी, तो परमेश्वर के वहाँ पर मंडलाने के द्वारा परमेश्वर ने वहाँ ज्योति बनाई, अंधकार से उसमें उजाला बनाया।
그래서 혼돈하고 공허하고 흑암의 깊음 위에 있는 그 땅을 하나님이 운행하심으로 말미암아 빛을 만들어 주시는 어두움에서 빛으로 만들어 주시더라는 것이죠.
और वैसे ही यहाँ लिखा हुआ है कि जंगल में सुनसान और गरजने वाले मरुभूमि में चारों ओर रहकर उसकी रक्षा की और अपनी आँख की पुतली के समान उसकी सुधि रखी।
그런 것처럼 황무지에서 광야에서 하나님이 만나시고 보위하시고 보호하시고 눈동자같이 지키셨기 때문에 오늘 혼돈되고 공허하고 흑암의 깊음 위에 있는 오늘 우리의 마음에 빛을 주시고 어두움을 몰아내고 혼돈을 몰아내고 공허를 몰아내서 이제는 주님의 놀라운 세계로 빛의 세계로 빛의 자녀로 오늘 우리를 이끌어 주셨다라고 생각하니까
और इसलिए आज हमारे मन जो बेडौल थे, सुनसान थे, अंधकार में पड़े हुए थे, परमेश्वर अपनी ज्योति उस पर चमकाता है और फिर उस अंधकार को, उस खालीपन को, उस बेडौल उसके स्वरूप को ढकेल देता है। और परमेश्वर की उस अद्भुत दुनिया में, परमेश्वर की ज्योति की दुनिया में, परमेश्वर के संतान की दुनिया में परमेश्वर ने हमारी अगुवाई की है।
하나님이 3500년 전에 시내산의 모세를 통해서 우리에게 기록한 그 말씀 또 오늘 우리에게 정확하게 이 말씀을 전달해 주셨다고 생각하니까 너무 감격스러운 거예요.
तो जब मैं इसके बारे में सोचता हूँ तो उत्पत्ति अध्याय एक का दो सच में ये हमारे लिए लिखा हुआ था। साढ़े तीन हज़ार साल पहले सिनै पर्वत पर मूसा को बताकर लिखा गया और आज तक ये सुरक्षित रूप से रखा गया है।
하나님이 제일 먼저 창세기 1장 1절, 2절, 3절 속에서 바로 빛이라고 이야기하는 이 빛은 요한복음 1장에서
तो ये मेरे मन को इतना छू गया। और सबसे पहले उत्पत्ति अध्याय एक का एक और दो, इसके सीधे ही बात परमेश्वर उजियाले के बारे में बात करता है। तो ये उजियाला, ये ज्योति किसे दर्शाता है?
그 안에 생명이 요한복음 1장 4절이죠.
तो यूहन्ना एक के चार में ऐसा लिखा है।
1장 1절부터 한번 보겠습니다.
यूहन्ना अध्याय एक एक से आगे पढ़ेंगे।
1절부터 태초에 말씀이
तो यूहन्ना एक का एक, आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था।
1절이죠. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀 여기서 말씀은 우리 예수님을 이야기합니다.
तो यहाँ पे ये वचन यीशु की बात कर रहा है। क्यों? क्योंकि ये वचन देहधारी हुआ और हमारे बीच डेरा किया।
우리 가운데 거하심이 말씀이 육신이 되어 가운데 거하신 그 말씀 예수님.
तो ये वचन यीशु मसीह है। तो वो वचन ही यीशु है। दो,
자, 2절에 뭐라고 되어 있습니까?
यही आदि में परमेश्वर के साथ था।
그가 태초에 하나님과 함께 계셨고 그 다음 만물이 그로 말미암아 지은 바 되었으니 지은 것이 하나도 그가 없이는 된 것이 없느니라.
तीन, सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ और जो कुछ उत्पन्न हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न नहीं हुई।
제 4절 그 안에 생명이 있었으니 이 생명은 사람들의 빛이라.
चार, उसमें जीवन था और वो जीवन मनुष्य की ज्योति था।
하나님이 1장 창세기 1장 3절에 빛이 있으라 하셨던 그 빛이라 말입니다.
तो उत्पत्ति एक के तीन में परमेश्वर ने कहा उजाला हो और उजाला हो गया। तो ये वही ज्योति है। तो ये कौन सी ज्योति है?
이 빛은 어떤 빛이냐?
ये सूरज से आने वाली रोशनी नहीं है या बिजली से मिलने वाली रोशनी नहीं है, ये यीशु मसीह की ज्योति है।
태양의 빛이 아니고 횃불이나 전기불이 아니라 예수님의 빛이라는 것입니다. 창세기 1장 3절에 빛이 있으라 하셨던 그 빛은 예수님의 빛이라는 것입니다.
उत्पत्ति अध्याय एक के तीन में उजाला हो और उजाला हो गया, वो यीशु मसीह है, वो यीशु मसीह की ज्योति है।
예수님의 빛이라는 것입니다. <clears throat> 그래서 이 빛이 오늘 우리 마음 안에 들어오는
इसलिए आज हमारे मनों में ये ज्योति हमारे मनों में प्रवेश करती है, ये इसी की बात कर रहा है।
그리고는 요한복음 1장 9절에서 요한복음 1장 9절에서 참 세상에 와서 각 사람에게 비추는 빛이 있었나니 예, 이 빛은 뭐 우주를 지으러 태양계에 뭐 여러분 태양은 넷째 날 만들어진 이 빛은 여러분 이, 이 세상을 밝히는 빛이 아니라 오늘 사람들의 마음에 비치는 빛
और यूहन्ना एक में, यूहन्ना एक का नौ, सच्ची ज्योति जो हर एक मनुष्य को प्रकाशित करती है, जगत में आने वाली थी। तो ये ज्योति, तो ये विश्व पर निर्भर नहीं करती। तो सूरज चौथे दिन बनाया गया, लेकिन ये जो उजाला है, ये जो ज्योति है, तो सिर्फ इस दुनिया पर रोशनी देने वाली ज्योति नहीं है, लेकिन ये वो ज्योति है जो मनुष्यों के मनों में चमकती है। तो जब ये ज्योति आती है तो अंधकार दूर हो जाता है।
있죠. 우리 안에 있는 어두움이 빛이 들어오면서 물러간단 말입니다.
तो हमारे अंदर का जो अंधकार था, जब ज्योति उसमें आई तो ये अंधकार दूर हो गया।
공허가 물러가고 혼돈이 물러가고 고통이 물러가고 괴로움이 물러가고 슬픔이 물러가고 저주가 물러가고 빛이 우리에게 들어오면서 사람의 마음에 비치는 빛을 하나님이 맨 먼저 창세기 1장 3절에 맨 먼저 하나님 이 빛을 주셨단 말입니다.
तब जो बेडौल था, जो सुनसान था, ये दुख, तकलीफ, ये आ, मुश्किलें, ये सारी दूर हो गई। जैसे ही ज्योति हमारे अंदर प्रवेश कर गई, लोगों के मन में जो ज्योति उनके मनों में चमकी है, सबसे पहले यूहन्ना अध्याय एक के तीन में सबसे पहले परमेश्वर ने हमें वो ज्योति दी है।
이 이야기를 고린도후서 4장 6절에서는 이 고린도후서
दोस्तों, ये दूसरा कुरिन्थियों चार का छह में लिखा है। दूसरा कुरिन्थियों चार का छः, यहाँ पे प्रेरित पौलुस ऐसा कहता है, इसलिए कि परमेश्वर ही है जिसने कहा अंधकार में से ज्योति चमके, और वही हमारे हृदय में चमका कि परमेश्वर की महिमा की पहचान की ज्योति यीशु मसीह के चेहरे से प्रकाशमान हो।
사도 바울 어두운 데서 빛이 비치라 하시는 그 하나님께서 예수 그리스도의 얼굴에 있는 하나님의 영광을 아는 빛, 빛을 우리 마음에 비치느니라.
तो यहाँ पर, यहाँ पे अंधकार में से ज्योति चमके, तो ये उत्पत्ति अध्याय एक का तीन है।
이게 어두운 데서 빛이 비치라는 이 말씀은 이제 창세기 1장 3절 말씀인데 그 말씀은 바로 무슨 의미냐?
तो वो वचन, उसका अर्थ क्या है? परमेश्वर ने आज्ञा दी कि परमेश्वर की महिमा की पहचान की जो ज्योति यीशु मसीह के चेहरे से प्रकाशमान हो।
하나님께서 예수 그리스도의 얼굴에 있는 하나님의 영광을 아는 빛, 그 빛을 우리 마음에 비쳤느니라.
तो अगर आप वचन को देखें, उत्पत्ति एक का तीन, उजाला हो और उजाला हो गया, वो हमारे मन में उजाला है।
아니, 이 말씀이 더욱 창세기 1장 3절에 빛이시라는 그 빛은 오늘 우리의 마음의 빛이다.
तो परमेश्वर ने मूसा को शुरू से ही कहा कि चाहे ये पृथ्वी बेडौल थी, सुनसान थी और खाली थी, अंधकार में पड़ी हुई थी, लेकिन क्योंकि परमेश्वर उस पर मंडरा रहा था, परमेश्वर रहाफ कर रहा था, इसलिए ज्योति आ गई।
하나님은 모세를 통해서 맨 먼저 땅이 혼돈하고 공허했지만 하나님이 운행하심으로 hovering 하심으로 하나님이 라하프 하심으로 말미암아 운행하심으로 이 땅이 변하여 이제는 빛으로 바뀌어졌다.
तो जो अंधकार में था वो सब ज्योति में आ गया। तो इसलिए ये वचन बहुत ही धन्यवादी और सुंदर है।
빛의 속에 바뀌어졌다라고 생각하니까 이 말씀이 너무 감사하고 놀라운 거예요.
तो हम जो उस सुनसान भूमि की तरह है, जो जंगल की तरह है, हमारे ऊपर वो मंडराता रहा, जो उस सुनसान गरजने वाले मरुभूमि की तरह थे, उसने चारों ओर रहकर हमारी रक्षा की और अपनी आँख की पुतली के समान हमारी सुधि रखी।
황무지와 같고 광야와 같은 오늘 우리를 만나주시고 호위하시고 보호하시고 눈동자 같이 지켜주셨기 때문에 오늘 우리가 빛의 세계에 하나님의 그 영광의 세계에 영원한 생명의 세계에 행복의 세계, 축복의 세계에 하나님 우리를 이끌어 주셨다는 생각이 들어지는 거예요.
तो वो हमारे ऊपर मंडराता रहा। इसलिए और इसलिए आज इस ज्योति की दुनिया में, इस अनंत काल की दुनिया में, इस खुशी की और आशीष की दुनिया में परमेश्वर ने हमारी अगुवाई की है, मुझे ऐसे महसूस हुआ।
요한복음 8장에 간음하다가 현장에 잡힌 그 여자의 이야기가
तो जब मैंने ये वचन पढ़े तो एक औरत थी जो व्यभिचार करते हुए पकड़ी गई थी यूहन्ना आठ में।
그 여자는 간음을 하다가 현장에서 잡혀서 바리새인들에 의해서 질질질 끌려왔지요.
तो वो व्यभिचार कर रही थी और वो व्यभिचार करते हुए पकड़ी गई और फरीसी वे उसे खींच कर लाए। तो इस औरत का मन अगर आप देखें तो इसका मन बेडौल, सुनसान, अंधकार में पड़ा हुआ होगा और उस बुरे और गंदी सोच से वो खींची जाकर पाप में गिरी हुई थी।
그 여자의 마음을 본다면 혼돈하고 공허하고 흑암이 깊음이 있는 그 악한 그 음란한 생각에 걸려서 이제는 죄가 드러나게 되고 이제는 그 여자가 돌에 맞아 죽을 수밖에 없다 말입니다.
तो अब ये स्त्री एक ऐसी औरत है जिसके पास सच में पथराव से मारे डाले जाने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। इसका मतलब इस स्त्री का जो रूप है खालीपन में है, अंधकार में है, सुनसान है, बेडौल है, उसके मन पे अंधकार छाया हुआ है, डर और पछतावा उसके चेहरे पर है और दुख तकलीफ उसके चेहरे पर है।
바로 이 여자의 모습이 혼돈되고 공허하며 흑암의 깊음이 있고 그 여자의 얼굴에는 겁에 질려 있고 두려움의 공포가 있고 또 후회하는 마음, 막 절망 속에 그 얼굴에 1장 2절의 모습이 나타나지 않냐는 거죠.
तो ये भी बिल्कुल उत्पत्ति अध्याय एक के दो के समान है, है ना? हाँ।
우리 예수님이 그곳에 여자를 만나 주셨습니다.
तो वहाँ पर यीशु इस स्त्री से मिलता है, तो यीशु इस स्त्री से मिलता है और और यीशु चारों ओर रहकर उसकी रक्षा करता है और अपनी आँख की पुतली के समान उसकी सुधि रखता है और वो उसके ऊपर मंडराता है, बिल्कुल उकाब के समान जो अपने बच्चों के ऊपर ऊपर मंडराती है और पंख फैलाकर उनको खिलाती है, वैसे ही यीशु उसके ऊपर मंडराता है और अपने बच्चों को मजबूत उकाब बनाने के लिए ये माँ उकाब काम करती है, वैसे ही उस जंगल में, उस सुनसान मरुभूमि में इस जंगल में परमेश्वर ने हमें बनाया और व्यभिचार में पकड़ी गई उस स्त्री का मन बिल्कुल इस जंगल के समान सुनसान और गरजने वालों से भरी हुई मरुभूमि की तरह था।
그리고 호위하십니다. 그리고 보호하십니다. 눈동자같이 지켜주십니다. 하나님의 신이 운행하십니다. 독수리의 어미가 독수리의 새끼를 품어주십니다. 그리고 먹여주십니다. 그리고 날개를 너풀거리고 호벌스 합니다. 그리고 강한 독수리로 만들기 위하여 이 독수리 어미가 독수리를 위하여 일하는 것처럼 황무지에서 광야에서 하나님 우리를 만나 주시고 간음한 중에 여자의 마음이 황무지와 같고 광야와 같은 마음인데 그 여자를 우리 주님이 만나 주시고 호위하시고 보호하시고 그리고 눈동자같이 지켜주시는 예수님이 계시니까
लेकिन परमेश्वर वहाँ रह रहकर उसकी रक्षा करता है और फिर उस और अपनी आँखों की पुतली के समान वो उसकी सुधि रखता है। और क्योंकि यीशु मसीह उसके साथ था, ये व्यभिचार में पकड़ी गई स्त्री थी, वो जिंदा रह सकी।
그리고 그를 정죄하려는 사람들의 돌을 땅에 다 떨어뜨리고 그들을 다 내보내시고 우리 예수님께서 여자야 너를 정죄하는 자가 어디 있느냐?
और उसके बाद जो लोग उस पे दंड की आज्ञा देना चाहते थे, उन्होंने सारे पत्थर नीचे रखे और वो उस जगह को छोड़ के चले गए। तब यीशु ने उसे पूछा कि हे स्त्री, तुझ पे दंड की आज्ञा देने वाले कहाँ गए?
주여 나도 너를 정죄하지 아니하노니 다시는 범치 말라 하면서 그 정죄에서도 우리 벗어나게 하시고 그 다음에 요한복음 8장 그리고는 뭐라고 이야기하십니까?
और वो स्त्री कहती है कि हे प्रभु, किसी ने दंड की आज्ञा नहीं दी। और यीशु कहता है कि मैं भी तुझ पे दंड की आज्ञा नहीं देता, जा और फिर पाप ना करना। तो यीशु ने ये कहा और उस दंड की आज्ञा से भी परमेश्वर ने हमें आज़ाद किया है। और यूहन्ना आठ में, यूहन्ना आठ के बारह में ऐसा वचन है, यूहन्ना आठ का बारह, यहाँ पे ऐसे लिखा है, यीशु ने फिर लोगों से कहा, जगत की ज्योति मैं हूँ।
예, 요한복음 8장 또 일러 가라사대 나는 세상의 빛이니. 너무 좋습니다.
तो ये इतना अच्छा वचन है उत्पत्ति अध्याय एक के एक में, वो परमेश्वर जिसने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, और दो में परमेश्वर उस पर मंडराता है और तीन में ज्योति चमकती है।
모세가 3500년 전에 하나님의 성경 말씀 창세기 제일 먼저 기록한 창세기 1장 1절에서는 천지를 창조하신 이야기고 2절에서는 땅의 모습이고 그 땅에 하나님 운행하심으로 3절에 하나님이 비치는 이 이야기가 그 속에 간음 중에 잡힌 여자의 이야기가 들어있는 거예요.
तो इसके अंदर व्यभिचार में पकड़ी गई स्त्री की कहानी शामिल है इन वचनों में। तो यीशु मसीह इन तीनों वचनों में प्रकट होता है। यीशु मसीह इस पृथ्वी पर आया, उसने मनुष्य को ग्रहण किया, वो खुद एक मनुष्य के रूप में पैदा हुआ और फिर इस पृथ्वी के लिए वो इस पृथ्वी पर मंडराता रहा और वो जब तक इस पृथ्वी पर मंडराता रहा, वो बहुत से लोगों से मिला और आखिरकार उनके मनों में उसने कहा कि उजाला हो।
여러분, 예수님이 그 말씀 속에 들어있는 거예요. 예수님이 이 땅에 오셔서 오늘 우리 인간을 품으시고 이 땅에 이 땅에 거하시고 또 이 땅을 위하여 우리 예수님이 운행하시고 우리 예수님이 운행하시고 우리 예수님 이 땅에 계시는 동안에 많은 사람들을 만나 주셔서 결국은 그들의 마음에 빛이 있으라 하셔서 예수 그리스도의 얼굴에 있는 하나님의 아는 영광의 빛을 예수님이 간음 중에 잡힌 여자의 마음에 비춰주시고 38년 된 병자의 마음에 비춰주시고 우물가에 사마리아 여자의 마음에 비춰주시고 또 요한복음 9장의 눈먼 소경의 마음에 비춰주시고 마리아 마르다의 마음에 비춰주시고 예, 결국은 저는 보니까 창세기 1장 1절에 다 들어있고 2절은 땅의 모습이고 그리고 예수님이 이 땅에 일하시는 그 모습이고 3절에 우리를 빛으로 이끌어 들이시는 그런 놀라운 말씀이 그 안에 있더라 이 말입니다.
और इसलिए और फिर परमेश्वर की महिमा की पहचान की जो ज्योति है, जो यीशु मसीह के चेहरे से प्रकाशमान होती है, वही ज्योति परमेश्वर ने इस व्यभिचारिणी स्त्री के मन में भी चमकाई और अड़तीस वर्ष के उस बीमार मनुष्य के मन में भी चमकाई और समारिया के उस स्त्री के मन में भी चमकाई, मरियम और मार्था के मन में भी यही ज्योति उसने चमकाई। तो आखिरकार जब मैंने इन वचनों को देखा, उत्पत्ति अध्याय एक के एक में असल में सब कुछ शामिल है। तो दो में पृथ्वी का स्वरूप है और कैसे यीशु इस पृथ्वी पर काम करता है, और तीन में कैसे वो हमारी अगुवाई ज्योति की ओर करता है। तो इतने अद्भुत ऐसे शब्द इस वचन में शामिल है।
여러분 아멘.
आमेन। तो व्यभिचार में पकड़ी गई स्त्री की जो कहानी है, क्या वो उसकी कहानी है?
그러면
नहीं, वो हमारी कहानी है। उस स्त्री को मरना ही था, उसे पथराव से एक बहुत ही दयनीय मृत्यु मरनी थी।
그 여자는 죽어야 합니다. 비참하게 돌에 맞아 죽어야 합니다. 그런데 독수리 어미 독수리가 그 새끼를 위하여 날개를 넓히 내리듯 혼돈하고 공허하며 흑암의 깊음 위에 있는 그, 그 땅의 표면 위에 하나님이 운행을 하시듯 우리 예수님 이 땅에 오셔서 빛 되신 예수님이 간음 중에 잡힌 여자에게 만나주시고 호위하시고 보호하시고 눈동자같이 지켜.
लेकिन जिस प्रकार एक उकाब अपने बच्चों को उनकी रक्षा करने के लिए वो अपने परों को फैलाकर उनकी रक्षा करती है, तो जिस प्रकार एक सुनसान भूमि पर, जिस प्रकार जंगल में परमेश्वर लगातार हमारे ऊपर मंडराता है, आज वही यीशु जो इस जगत की ज्योति है, वो व्यभिचार में पकड़ी गई स्त्री से मिलता है और वो उसके चारों ओर रहकर उसकी रक्षा करता है, अपनी आँख की पुतली के समान उसकी सुधि रखता है।
그리고는 빛이 있어라 해서 우리 예수님이 나는 세상의 빛이니 나를 따른 자는 어둠에 다니지 아니하신다.
और यीशु ने हमसे कहा कि जगत की ज्योति मैं हूँ, जो मेरे पीछे होगा वो अंधकार में नहीं चलेगा। तो अभी हमने कुछ देर पहले वो पढ़ा था, है ना?
그 말씀으로 이 가룟 여자를 빛의 세계로 이끌어 주셔서 이 여자의 마음에 예수님으로 말미암은 하나님의 영광을 누릴 수 있도록 해 주시지 않으셨습니까?
तो उस वचन के द्वारा, तो उस वचन के द्वारा यीशु ने इस व्यभिचार में पकड़ी गई स्त्री की अगुवाई ज्योति की दुनिया में की और यीशु मसीह के मन के अंदर वो परमेश्वर की महिमा को अनुभव कर सकी।
여자 이야기입니까?
तो क्या ये व्यभिचार में पकड़ी गई स्त्री की कहानी है? नहीं, ये हमारी कहानी है।
여러분 이야기 아니겠습니까?
तो दोस्तों, आपको नहीं लगता कि ये आप लोगों की कहानी है भाई बहनों?
아니겠습니까?
तो हमारे भाई बहनों का स्वरूप, सभी इंसानों का स्वरूप इसके अंदर है। सामरी स्त्री जो यीशु मसीह को कुएँ के पास मिली थी, वो स्त्री भी किस प्रकार के मन के साथ वो यीशु से मिली थी?
조금 더 드리고 싶습니다. 역시 우물가에 나온 사마리아 여자는 어떤 마음으로 나왔습니까? 그는 목마른 여자였습니다.
तो वो एक प्यासी स्त्री थी और वो एक सामरी स्त्री है, इसलिए यहूदी लोग उनको तुच्छ मानते थे और उनको पापियों की तरह उनके साथ व्यवहार करते थे।
또 사마리아 여자니까 유대인들로부터 혼혈족으로 조롱받고 어, 그 죄인인 취급을 받는 그런 여자가 아니었습니까?
तो क्या आपको नहीं लगता ये ऐसी अभागी स्त्री थी?
그런데다가 또 이 여자의 과거를 보니까 이미 남편 다섯 있었고 지금 있는 남편도 부적절의 관계에서 남편이 아닌 관계에 있다 말입니다.
तो उसका बीता हुआ कल अगर हम देखें तो उसके पांच पति हो चुके थे और अभी जिस पुरुष के साथ वो रह रही थी वो भी एक नाजायज़ रिश्ता था, वो उसका पति नहीं था। तो इस प्रकार का एक इस प्रकार का जीवन वो जी रही थी।
여러분 그 시대에 이 사마리아 여자는 얼마나 목이 말랐으며 얼마나 정죄 속에 살아갔고 얼마나 자신의 혼돈과 공허와 흑암이 깊음 있는 이 여자입니까?
तो उस सदी में आप सोचो कितनी वो प्यासी रही होगी, कितना वो खालीपन में, कितना सुनसान और कितना अंधकार से भरा हुआ जीवन वो जी रही थी।
예수님이 우물가에서 그 여자를
लेकिन यीशु उसका इंतज़ार उस कुएं पर कर रहा था और यीशु जब उसका इंतज़ार कर रहा था, उसने चारों ओर रहकर उसकी रक्षा की और अपनी आँख की पुतली के समान उसकी सुधि रखी।
예수님이 그 여자를 기다리고 만나주시고 호의하시고 보호하시고 우물가의 사마리아 여자를 눈동자같이 지켜주시는 이 예수님의 hovering이 있어서 hovers가 있어가지고 라하프가 있어가지고 운행하심이 있어가지고 품으시는 게 있어가지고 이 여자가
और वही यीशु वो उसके ऊपर मंडरा रहा था और क्योंकि वो मंडरा रहा था इसलिए वो रहाफ था, और क्योंकि वो उसके ऊपर मंडरा रहा था उसने उसे गले लगाया और इसलिए अब ये स्त्री अपनी प्यास से आज़ाद हो सकी
그 목마름에서 벗어나고
और अंधकार से निकलकर ज्योति की दुनिया में ये स्त्री प्रवेश कर सकी।
세계로 들어가는 것을 볼 수가 있더라고요. 이 여자는 이 여자는 어떤 여러분 정말 이 여자는 창세기 1장
दोस्तों, ये स्त्री यीशु को मिलने से पहले, दोस्तों ये स्त्री यीशु को मिलने से पहले उत्पत्ति अध्याय एक के दो की हालत में थी।
황무지와 광야의 상태.
वो एक सुनसान जंगल के समान, एक गरजने वाले मरुभूमि की तरह थी।
그런데 예수님께서 이 여자를 만나 이 여자에게 말씀하십니다.
लेकिन यीशु स्त्री से मिलता है और उस स्त्री से यीशु कहता है, जो कोई ये जल पिएगा वो फिर प्यासा होगा।
이 물을 먹는 자는 다시 목마르니와. 이 여자는 지금까지 야곱의 우물 땅속에 그물
तो ये स्त्री जो थी वो सिर्फ भूमि के नीचे के जल के बारे में जानती थी, उस कुएं का पानी जिसको याकूब ने खोदा था, लेकिन वो जल दोबारा उसे प्यासा बनाएगा।
그리고 그 물을 먹었지만 그 물은 또 목마르게 하는 물이었습니다.
लेकिन यीशु कहता है कि ये जल नहीं, लेकिन तू उस जल में से पी जो मैं तुझे दूंगा, वो जल जो मैं तुझे दूंगा।
그런데 예수님이 이 물 말고 내가 주는 물은 라고 이야기합니다. 내가 주는 물은 우리 한번 찾아볼까요? 창세기
तो हम यूहन्ना चार में ये जो वचन है वो पढ़ते हैं।
4장에 있는 말씀이죠. 네, 한번 찾겠습니다.
यूहन्ना चार
요한복음 4장 예, 13절입니다.
तेरह।
13절 요한복음 4장 예수께서 대답하여 가라사대 이 물을 마다 다시 목마르려니와 이 물은 야곱의 고요.
यूहन्ना चार का तेरह, यीशु ने उसको उत्तर दिया, जो कोई ये जल पिएगा वह फिर प्यासा होगा। तो ये जल मतलब याकूब के कुएँ का जल, परंतु जो कोई उस जल में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा, तो इस औरत को पता ही नहीं कि ऐसा भी कोई जल होता है, परंतु जो कोई उस जल में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा वो फिर अनंत काल तक प्यासा ना होगा, वरन जो जल मैं उसे दूंगा वो उसमें एक सोता बन जाएगा जो अनंत जीवन के लिए उमड़ता रहेगा।
내가 주는 물을 한 번도 이 물이 있는 줄 몰랐습니다. 내가 주는 물을 먹는 자마다 영원히 목마르지 아니하리니 나의 주는 물은 그 속에서 영생
तो ये स्त्री जब ये बातें सुन रही है, ये कौन से पानी की बात हो रही है, ये कैसा जल है कि मैं अगर एक बार पीऊंगी दोबारा मुझे कभी प्यास नहीं लगेगी और अनंत जीवन के लिए जो उमड़ता रहेगा।
세상에 이 여자가 이 이야기를 듣는데 먹으면 영원토록 목마르지 않은 영생토록 솟아나는 말이야.
तो ये स्त्री यीशु से कहती है,
그래서 여자가 가로되 주여 이런 물을 주사 목마르지도
हे प्रभु, वो जल मुझे दे ताकि मैं प्यासी ना हूँ और ना जल भरने को इतनी दूर आऊं।
않게 하옵소서.
तो अभी मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ,
저는 이 부분을 좀 이렇게 이야기하고 싶습니다. 오늘 우리가 읽지는 않았지만 창세기 1장 6절에 이제 하나님이 둘째 날을
तो आज चाहे हमने ये भाग नहीं पढ़ा, लेकिन उत्पत्ति अध्याय एक का छः परमेश्वर दूसरे दिन के बारे में बात करता है। उत्पत्ति अध्याय एक का छः परमेश्वर दूसरे दिन के बारे में बोलता है।
창세기 1장 6절 둘째 날을 하나님이 가라사대 물 가운데
तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो परमेश्वर ने एक जल के बीच एक अंतर बनाया।
하나님이 이제 궁창을
फिर परमेश्वर ने कहा जल के बीच एक ऐसा अंतर हो कि जल दो भाग हो जाए।
놓고 물이 지금 현재는 지구를 덮고 있는 이 물 땅에 물밖에 없는데 이 물을 물과 물로 나뉘라 나뉘게 하니라 하시고 그다음 하나님이 궁창을
तो परमेश्वर ने पृथ्वी के ऊपर जो जल था उसको दो भागों में अलग कर दिया। तो परमेश्वर ने जल के बीच एक अंतर किया और जल के दो भाग किए। तब परमेश्वर ने एक अंतर बनाकर उसके नीचे के जल और उसके ऊपर के जल को अलग-अलग किया।
아래에 물이 있고 궁창 위에 물로 나뉘시는 그 이야기가 있었습니다.
तो यहाँ पर ऐसी कहानी है।
저는 이 말씀을 읽으면서 우물가에는 사마리아 여자 이제 물에 관한 이야기가 나옵니다.
तो ये वचन जब मैंने पढ़ा तो ये सामरी स्त्री जो कुएं के पास थी, वहां पे भी जल की बात हो रही है, यहाँ पे भी जल की बात हो रही है। दो प्रकार के जल,
두 가지 물이 있더라고요. 궁창 아래에 물이 있고 위에 물이 있었습니다.
यहाँ पे अंतर के नीचे का जल और उसके ऊपर का जल, ये दो अलग-अलग किया हुआ है।
원래는 다 아래에 물이었는데 거기에서 위에 올라가는 물이 있더라고요.
तो पहले सिर्फ अंतर के नीचे ही जल था, लेकिन बाद में जल के दो भाग बनाने के बाद कुछ जल जो है वो अंतर के ऊपर चला गया।
다 어둠이었는데 역시 어둠에서 빛에 속하는 사람이 있더라는 것이죠. 궁창 아래의 물인데 궁창 위에 물로 옮겨가는 물이 있는데 저는 궁창 아래의 물을 이 여자가 지금까지 사마리아 여자가 지금까지 마셔온 그 죽은 물, 목마르게 하는 물, 혼돈스러운 물, 공허한 물, 어두운 물, 그 물, 예?
जो सामरी स्त्री थी जो कुएं के पास गई थी, तो वहाँ पे भी जल की कहानी है और यहाँ पे भी उत्पत्ति में जल के विषय में लिखा गया है और जल भी दो प्रकार के हैं। तो सब कुछ अंधकार था, लेकिन कुछ लोग थे जो ज्योति के थे, जो ज्योति की संतान बने। वैसे ही अंतर के ऊपर भी जल था और अंदर अंतर के नीचे भी जल था।
그 땅의 물을 먹었을 때에 이 여자는 조금도 자기의 마음에 그 목마름을 해결할 수 없었습니다.
तो ये स्त्री, ये सामरी स्त्री अब तक वो उस जल में से पी रही थी जो अंतर के नीचे था।
그런데 예수님 그 물 말고 다른 물, 하늘에서부터 내려오신 우리 예수님의 물, 우리 예수님이 주시는 물, 예수님이 그 요한복음 7장에서도 누구든지 목마르거든 내게로 와서 마셔라.
वो मरा हुआ पानी था जो कि दोबारा तुम्हें प्यासा करेगा। वो खाली पानी है, वो ऐसा पानी है जो बेडौल है, सुनसान है, अंधकार से भरा हुआ है। जब उसने इस पृथ्वी का पानी पिया तो इस स्त्री के मन में कभी भी अपने मन की वो प्यास बुझा नहीं पाई। तो यीशु ने उसे कहा कि ये जल नहीं, लेकिन एक अलग जल जो स्वर्ग से आता है, वो जल जो यीशु हमें देता है।
나를 믿는 자는 성경의 이름 그 배에서 생수의 강이 흘러나리라 한 그 이야기가 있거든요. 우리 예수님은 생명의
और यूहन्ना सात में भी यीशु कहता है कि यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए और पिए।
우리 예수님은 또 생명의 우리 예수님은 생명이 들어가면 예수님
जो मुझ पर विश्वास करेगा, जैसा पवित्र शास्त्र में आया है, उसके हृदय में से जीवन के जल की नदियाँ बह निकलेगी।
책, 떡, 물, 생명의 나무 다 이게 예수님을 뜻하는 것 아니에요.
तो यीशु मसीह जीवन का जल है और यीशु मसीह जीवन की रोटी भी है।
그런데 여기 예수님 이 물을 먹는 자는 목마르리라.
तो अगर जीवन कहीं भी प्रवेश करे तो फिर वो यीशु से जुड़ा हुआ है। तो जीवन की पुस्तक, जीवन की रोटी, जीवन का जल, जीवन का वृक्ष, तो ये सब यीशु को दर्शाते हैं।
내가 주는 물, 그 물은 우리에게 물이었습니다. 그래서 이 우물가에 나온 사마리아 여자가 땅의 물만 마시고 있는데 대화를 나누다 보니까 아까 이야기했죠.
लेकिन यीशु यहाँ पे कहता है जो कोई इस जल में से पिएगा वो फिर प्यासा होगा, मतलब इस पृथ्वी का जल। लेकिन जो कोई उस जल में से पिएगा जो मैं उसे दूँगा, तो इसका मतलब ये वो जल है जो यीशु देता है।
어두운 가운데 빛이 비치니라 하는 그 하나님께서 예수 그리스도의 얼굴을 얼굴에 있는 하나님을 아는 열방에 빛을 우리의 마음에 비쳤느니라 하는 것처럼 예수님이 우물가에 나온 이 사마리아 여자의 마음에 그 빛을 비춰주시는 거예요.
तो ये सामरी स्त्री, उसने सिर्फ इस पृथ्वी का जल पिया था और फिर वो हमेशा प्यासी रही। लेकिन जब उसने यीशु से बात की तो वो परमेश्वर जो अंधकार में से ज्योति चमकाता है, वो परमेश्वर, वो परमेश्वर जो यीशु मसीह की ज्योति के चेहरे से प्रकाशमान होती है, जो कि परमेश्वर की महिमा की पहचान है, वैसे ही सामरी स्त्री के मन में यीशु ने वही ज्योति चमकाई।
그리고 이 우물가에 나온 이 사마리아 여자는 이제까지는 공이고 공허한 그 물이었지만 예수님을 만나면서 만나주시고 호의하시고 보호하시고 예수님이 눈동자같이 지켜주심으로 예수님이 이 여자를 위하여 운행해 주심으로 예수님이 이 독수리가 새끼를 위하여 넋을 그리듯이 보벌서 하시면서 운행을 하시니까 이 여자가 이제는 생수의 예수님의 말씀을 듣고 이제는 물이 하늘에 속한 궁창 위에 있는 물에 속한 생수를 다.
और ये सामरी स्त्री जो उस कुएँ पर आ रही थी, अब तक वो उस सुनसान और खाली और बेडौल पानी को पी रही थी, लेकिन यीशु ने चारों ओर रहकर उसकी रक्षा की, अपनी आँख की पुतली के समान उसकी सुधि ली और यीशु मसीह उसके ऊपर मंडराता रहा, वैसे ही जैसे उकाब अपने बच्चों के ऊपर ऊपर मंडराता है। यीशु मसीह उसके ऊपर मंडरा रहा था ताकि ये स्त्री अब यीशु का वचन सुन सकी, जो कि जीवन के जल का सोता है।
그래서 저는 둘째가 물과 물을 이 여자가 그전에는 땅에 물이었다면 궁창 아래에
तो इस पृथ्वी का जल नहीं, लेकिन वो जल जो अंतर के ऊपर है, उस जी, अनंत जीवन के जल के सोते से वो पानी पी सकी।
만나면서 궁창 위에 구나 땅에 두 부류의 세상 사람이 있고 예수 그리스도로 성도가 되어서 하늘에 속한 사람 똑같은 사람이지만 땅에 속한 사람이 있고 하늘에 속한 사람이 있습니다.
तो इससे पहले तक ये स्त्री वो हमेशा उस अंतर के नीचे का जल पी रही थी। यीशु को मिलने के बाद ये स्त्री अंतर के ऊपर वाले जल की हो सकी। तो इस दुनिया में दो प्रकार के लोग होते हैं, एक वो जो इस संसार के लोग होते हैं और दूसरे वो जो यीशु से मिले हैं और वो स्वर्ग के हैं।
또 예수님 재림 때 이야기할 때 예수님이 마태복음 24장에서 두 사람이 함께 밭을 갈다가 한 사람은 데려감을 당하고 한 사람은 버려둠을 당하고 두 사람이 장을 자다가 한 사람은 데려감을 당하고 한 사람은 버려둠을 당하고 예, 물과 물로 나뉘어라 그런 현상을 봤습니다.
तो दोनों इंसान हैं, लेकिन कुछ लोग वो है जो पृथ्वी के हैं और कुछ वो जो स्वर्ग के होते हैं। और यीशु मसीह, तो यीशु मसीह जब आ, अपने उठाए जाने के बारे में बात करता है, तो रैप्चर के बारे में जब वो बात करता है, तो दो लोग आ, खेत में काम कर रहे होंगे, उनमें से एक उठा लिया जाएगा और एक त्यागा जाएगा।
그래서 우물가에 나온 이 여자도 창세기 1장 2절에 해당되는 여자였지만
तो दो लोग काम कर रहे होंगे, उसमें से एक उठाया जाएगा और एक त्यागा जाएगा। तो जैसे ही जल के बीच एक अंतर बनाया गया, तो ये स्त्री भी जो कुएँ के पास आई थी, तो वो भी यीशु के द्वारा वो उस स्वर्गीय जल की है, वो ज्योति की संतान है और वो यीशु मसीह के कारण ऐसा हो सकी।
말미암아 여자가 이제는 빛의 자녀 예수. 바로 이 우물가의 사마리아 여자 이야기 역시
तो इस सामरी स्त्री के समान जो कुएँ पर आई थी, तो क्या आपको नहीं लगता कि आपकी कहानी भी है?
그래서 오늘 이 수양회를 통해서 하나님이 모세를 통해서 맨 먼저 기록해 주시고 싶은 이 말씀 중에 1장 2절에서 3절에서 안에 우리 이 모든 예수 그리스도로 말미암아 십자가로 말미암아 우리를 품으시는 그래서 우리를 의롭게 하고 거룩해 주시는 그 은혜를 생각할 때
तो इसलिए आज इस रिट्रीट के द्वारा तो परमेश्वर मूसा के द्वारा सबसे पहले ये उत्पत्ति अध्याय एक का एक, दो और तीन ये क्यों लिखवाना चाहता था? क्योंकि इन वचनों में इस पृथ्वी के अंदर सब कुछ यीशु मसीह के द्वारा, सब कुछ उसके क्रूस के द्वारा, जैसे यीशु ने हमें ग्रहण किया, उसने हमें धर्मी बनाया, पवित्र बनाया। तो जब हम उस अनुग्रह के बारे में सोचते हैं तो हमारे मन इतने धन्यवादी हो सकते हैं।
감사한 마음 있습니다. 그래서 여러분 수양회를 통해서 말씀들이 오늘 우리의 마음을 너무 아름답고 복되게 이끌어 주시고 성령께서 여러분 한 사람 한 사람을
तो इसलिए मेरे प्यारे भाई बहनों, इस रिट्रीट के द्वारा जो वचन आप सुनेंगे आज, हमारे मन में हम इतने आशीषित महसूस कर सकते हैं और इतना हम खुश हो पाते हैं। तो पवित्र आत्मा हम में से हर एक की अगुवाई कर रहा है, ये स्वरूप हम देख पा रहे हैं।
입니다.
तो इसलिए आज सुबह सुबह मूसा के द्वारा परमेश्वर ने हमें उत्पत्ति अध्याय एक का एक, दो, तीन दिया और उसके अंदर हमारा भी स्वरूप है और परमेश्वर का जो प्यार हमारे प्रति है, यीशु मसीह ने क्रूस के द्वारा
그래서 오늘 또 우리 새벽에 모세를 통해서 하나님 우리에게 주신 창세기 1장 2절, 3절 그 속에 들어있는 모습, 하나님 우리를 향한 당신의 사랑, 예수 그리스도의 그 십자가로 말미암아 우리를 하나님 빛의 자녀로 이끌어 궁창 위의 물로 이끌어 주시는 생각할 때
परमेश्वर ने हमें ज्योति की संतान बनाया है और परमेश्वर ने हमें अंतर के ऊपर का जल बनाया है।
감사하고 영광을
तो मैं परमेश्वर का उसके लिए धन्यवाद देता हूँ। आज मैं वचन यहीं तक बांटूँगा। आइए प्रार्थना करें।
살아계신 하나님 아버지,
हमारे जीवित पिता परमेश्वर, आपका धन्यवाद करते हैं आज इस रिट्रीट के द्वारा जितने भी वचन आपने हमें सुनने दिए हैं, हमारे मनों में बहुत खुशी और सामर्थ दे सके हैं।
오늘 이번 수양회 말씀 그리고 우리가
उत्पत्ति अध्याय एक का दो, पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था तथा परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था और उसने हमें ज्योति बनाया।
2절 땅이 혼돈하고 이제는 빛으로 만들어
परमेश्वर ने हमें अंतर के ऊपर का जल बनाया।
위의 물로 만들어 주시는 수양의 말씀 우리에게 하나님 귀한 말씀으로 이끌어 주시는
उसी प्रकार इस रिट्रीट में जो भी वचन हमने सुना है, परमेश्वर आप हमें आपकी अद्भुत दुनिया में अगुवाई करने वाले हैं, उसके लिए हम बहुत धन्यवाद देते हैं। तो आज जो भी वचन हम सुनने वाले हैं उसके द्वारा आप भाई बहनों के मनों को भर दीजिए।
사랑하는 모든 형제자매들의
मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, आमीन।
이름으로.